अपक्षय हो गया था और अपरदन हो गया था। अपरदन से बनने वाले स्थल रूप हो गए थे कुछ के नहीं हुए थे अभी? सब डेल्टा तक हो गया था ना, नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां। चलो आगे कंटिन्यू करते हैं इसको। तो नदी द्वारा निर्मित स्थल रूपों के बाद तो अपक्षय क्या है? एक स्थैतिक क्रिया है और अपरदन क्या है? एक गतिशील क्रिया। तो जब अपर पहले अपक्षय होगा फिर अपरदन होगा। अपक्षय अपरदन को मिला दोगे तो क्या बोला जाएगा? अनाच्छादन या डेनुडेशन। अपरदन की क्रिया में जब भी किसी चीज का अपरदन होता है तो अपरदन किसके द्वारा किया जाएगा? तो दो प्रक्रम सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। कौन कौन से दो प्रक्रम? एक है जलीय प्रक्रम और एक होता है वायु प्रक्रम। लेकिन जब जल कार्य करता तो वो कई रूपों में कार्य करता है। जैसे नदियों के रूप में जल कार्य करता है, बहते हुए नदियों का पानी हो गया, उसके बाद ग्लेशियर के रूप में काम करेगा, समुद्र में है वहां पर भी काम करेगा। तो जब भी कोई भी प्रक्रम किसी स्थल से गुजरेगा तो वहां पर कुछ ना कुछ अपरदन करेगा। तो अपरदन करेगा तो कोई ना कोई स्थलाकृति का निर्माण होगा। जब उस अपरदित पदार्थ को, इरोज्ड मटेरियल को कहीं ना कहीं डिपॉजिट करेगा तो उससे भी किसी ना किसी स्थलाकृति का निर्माण होगा। तो स्थलाकृतियां कितने प्रकार की बनती हैं? दो प्रकार की। एक को क्या बोलते हैं? अपरदनात्मक स्थलाकृतियां, और एक को है निक्षेपण। तो एक एक करके हमें सारी पढ़नी है। तो कल हम पहली स्थलाकृति क्या पढ़ चुके थे? अपरदनात्मक स्थलाकृति में फ्लूवियल प्रोसेस। तो फ्लूवियल प्रोसेस के अंदर कुछ हमने अपरदनात्मक और कुछ निक्षेपणात्मक स्थलाकृतियों को देखा था, तो उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। चलो, तो पहला है बहिर्जात बल। ठीक है, तो बहिर्जात बल में दो चीजें आती हैं, अपक्षय और अपरदन। अपक्षय क्या है? स्थैतिक क्रिया, और ये क्या है? गतिशील क्रिया। कल हमने कुछ स्थलाकृतियों के बारे में पढ़ा था, तो इस स्थलाकृति को क्या बोलेंगे? गॉर्ज या कैनियन। किसके द्वारा निर्माण होगा इसका? नदी के द्वारा। क्या है? अपरदन के निक्षेप है, अपरदन है। ठीक है, ऐसे ही पढ़ा था हमने जलप्रपात। तो जलप्रपात का संबंध किससे होता है? इस कठोर संरचना से, और उसके नीचे एक स्थलाकृति और बनती है जिसको क्या बोलते हैं? प्लंज पूल। इसके अलावा हमने इस तरीके का स्ट्रक्चर एक पढ़ा था कल, तो ये भी जलीय प्रक्रम के द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थलाकृति, क्या बोलते हैं इनको? कैटरेक्ट। ठीक है, तो ये भी क्या होता है? एक टाइप का छोटा झरना होता है, लेकिन इसको सीढ़ीदार आप झरना बोल सकते हैं। ऐसे एक स्ट्रक्चर और पढ़ा था हमने इस तरीके का कि जब नदी के मार्ग में जब कठोर चट्टानें आ जाती हैं तो नदी उनसे उछल के आगे पानी गिरता है, उसको क्या बोलते हैं?
रैपिड्स, ठीक है, छिपरिका। ऐसे ही नदी के बेसिन में गोल गोल पानी घूमने से कुछ गड्ढे बन जाते हैं, क्या बोलते हैं? पॉट हॉल्स बोलते हैं। ऐसे ही एक मियांडर का निर्माण होता है और उसका जो अवशेष भाग है वो क्या कहलाता है? इसे क्या बोलेंगे? टेरेसेस, ठीक है। और इसी के साइड में एक स्ट्रक्चर और होता है, इसको क्या बोला जाता है? बेंचेस। और ये क्या है? संप्राय मैदान, पेनी प्लेन। यहां पर हमने पढ़ा था जलोढ़ पंख और उसी के टाइप के एक स्ट्रक्चर रहता है जलोढ़ शंकु। लेकिन ये क्या है? दोनों निक्षेप से बनेंगे, नदी के निक्षेप से बनेंगे। उसी प्रकार बाढ़ के मैदान का निर्माण होता है और उसके किनारों पर क्या बन जाते हैं? तटबंध बन जाते हैं। ये किससे बनते हैं? निक्षेप से। नेक्स्ट टॉपिक था हमारा डेल्टा। तो उसी टॉपिक को आगे अगर हम कंटिन्यू करेंगे तो उसी में तो नदी के द्वारा निर्मित स्थलाकृतियों में इरोजनल कंप्लीट हो गया, डिपोजिशनल के अंदर एक लास्ट पार्ट बचा हुआ था हमारा डेल्टा, तो इसको कंप्लीट करते हैं। तो डेल्टा का फॉर्मेशन कैसे होता है वो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरीके से एक नदी डेल्टा का निर्माण करती है। अब डेल्टा का निर्माण के लिए कुछ फैक्टर्स हैं कि किन जगहों पर डेल्टा बन सकता है। तो उसके लिए पहला फैक्टर क्या है कि जो नदी है उसकी स्पीड में कमी होनी चाहिए। अगर नदी की स्पीड बहुत ज़्यादा है तो वो नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करेगी। डेल्टा निर्माण के लिए क्या होना चाहिए? नदी की स्पीड काफ़ी कम होनी चाहिए। दूसरा इसमें आता है कि जो ढाल है वो बहुत कम होनी चाहिए। जैसे पूर्वी घाट को देखोगे, पूर्वी घाट में गिरने वाली नदियों की स्पीड क्या है? कम है। ढाल क्या है? बहुत कम, इसलिए सी लेवल में और स्थल के लेवल में ज़्यादा अंतर, पानी अपने आप बहता हुआ नदी में जाके समुद्र में नदी का पानी मिल जाता है। नदी मार्ग में रुकावट, रुकावट का मतलब ये कि अगर नदी की स्पीड को कंट्रोल करना है तो बीच में उसके क्या होने चाहिए? अवरोध होना बहुत जरूरी है। और एक फैक्टर होता है नदी का भार। नदी के भार का मतलब ये होता है, नदी के भार, भार का मतलब होता है उसके अंदर जो अवसाद है। अब सोचो कि नदी के अंदर ढाल भी है, मंद है, नदी की स्पीड भी मंद है, लेकिन उस नदी के अंदर कोई भी अवसाद नहीं है। तो डेल्टा का निर्माण किससे होता है? अवसादों के निक्षेप से, सेडिमेंट के डिपॉजिट से। अगर सेडिमेंट का डिपॉजिट, डिपॉजिट ही नहीं है तो क्या वो बना पाएगी उसको डेल्टा? नहीं। तो ये सारी कंडीशन होना चाहिए किसके लिए? डेल्टा के फॉर्मेशन के लिए। नदी के वेग में कमी होनी चाहिए, नदी के मार्ग में अवरोध होना चाहिए, तब पानी रुक रुक के क्या करेगा? डेल्टा का निर्माण करेगा। ढाल मंद होनी चाहिए और नदी के अंदर भार होना चाहिए। भार का मतलब होता है नदी में अवसादों की मात्रा, उसको बोलते हैं रिवर का लोड। क्लियर हो गया? तो अगर ये सारी कंडीशन होती है तो वो नदी क्या बनाएगी? डेल्टा का निर्माण।
क्लियर हो गए चारों पॉइंट। अब ये डेल्टा के कई टाइप्स आते हैं कि कितने प्रकार से डेल्टा का निर्माण होता है, तो उन टाइप्स को भी आपको पढ़ना है, तो इसको नोट कर लो जल्दी, फिर टाइप्स देखते हैं। आदित्य शिक्षा मेगा, गुड आफ्टरनून। ठीक है, क्लियर हो गया इतना। अब इसमें टाइप्स देखते हैं कि डेल्टा कितने प्रकार से बनता है, तो लिखें टाइप्स ऑफ डेल्टा। तो डेल्टा के प्रकारों की बात करें, एक को कहते हैं आर्कुएट डेल्टा या चापाकार डेल्टा, इसको धनुषाकार भी बोल दिया जाता है। तो चाप के टाइप का या धनुष के टाइप का, या चापाकार बोल दो या धनुषाकार बोल दो, अंग्रेजी में एक ही रहेगा आर्कुएट डेल्टा। ऐसे ही अब जब आर्कुएट डेल्टा बनेगा तो उसका जो शेप रहेगा वो कैसा रहेगा, देखो नाम से क्लियर, चाप के आकार का है, धनुष के आकार का है, जैसे पंखा होता है तो उसके आकार का गोल सा बन जाएगा। क्लियर हो गया। तो आर्क ये डेल्टा सब क्या होते हैं, निक्षेप से बनेंगे, कैसे बनेंगे वो हमने देख लिया। और आर्कुएट डेल्टा कैसा लग देखने में लगता है, फैन स्ट्रक्चर, या उसको कह सकते हैं नाम से क्लियर ऊपर धनुषाकार या चापाकार। इस डेल्टा का जो सबसे अच्छा उदाहरण मिलता है वो विश्व में वो है नील नदी का डेल्टा। तो नील नदी इस प्रकार के डेल्टा का निर्माण करती है। ठीक है, तो आगे से क्या होगा डेल्टा, शायद पिक्चर भी होगी इसके अंदर, देखो ये, तो इस टाइप का आगे क्या होता है कि चाप टाइप का बन जाता है। ठीक है, जैसे हमने पीछे पिक्चर में देखा तो वो फैला हुआ था, उसमें चाप नहीं दिखा रहा था। इसमें क्या होता है बिल्कुल इस टाइप का चाप बन जाता है। तो ये डेल्टा किसका कहलाएगा, नील नदी का डेल्टा। किस टाइप का डेल्टा है, आर्कुएट डेल्टा है। तो जब आप आर्कुएट डेल्टा में लिखेंगे तो उसका एक एग्जाम्पल दे सकते हैं। बेस्ट एग्जाम्पल हमारे पास क्या है, नील नदी। दूसरा डेल्टा होता है उसको कहते हैं पंजाकार डेल्टा। पंजाकार कर लेना इसको, पंजाकार डेल्टा, इसी को बोल देते हैं bird foot delta. Bird foot delta मतलब ये पंजा किसका लिया जा रहा है, किसी पक्षी का पंजा जैसे रहता है, तो उसी पंजे के नुमा भी जो फोटो पीछे चल रही थी वो पंजाकार डेल्टा की थी। तो ये क्या कहलाएगा आपका पंजाकार डेल्टा। तो नाम से क्लियर है क्या है, बर्ड फुट डेल्टा, मतलब पंजे के आकार का अगर शेप बनता है तो उसको बहेंगे क्या, बर्ड के फुट के शेप का होगा या चिड़िए के पंजे के नुमा आकृति होगी, नाम से क्लियर हो जाएगा। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या हमारे पास, गंगा यमुना का डेल्टा इसका एग्जाम्पल। भारत में लगभग यही डेल्टा सबसे ज़्यादा मिलता है। और वर्ल्ड में अगर देखोगे तो मिसिसिपी का डेल्टा इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। भारत में प्रायद्वीपीय नदियां जितनी भी हैं लगभग हमारे यहाँ पंजाकार डेल्टा ही बनता है। तो भारत में जो डेल्टा बनता है वो ज़्यादातर पंजाकार बनता है। और वर्ल्ड में इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, मिसिसिपी रिवर। ठीक है।
तो इस टाइप का, तो इस डेल्टा में उसमें अंतर आ गया, तो ये एक पंजे टाइप का बना और यहाँ पर क्या था, एक चाप टाइप का बन गया। तीसरा डेल्टा होता है जिसको बोलते हैं ज्वार नद डेल्टा, एस्चुरियन डेल्टा। जो एस्चुरी है, डेल्टा का मतलब होता है माउथ, तो एस्चुरियन डेल्टा उसको क्या बोलेंगे, एस्चुरी, या हम डायरेक्ट भारत में उसको एस्चुरी बोलते हैं, लेकिन वो रियल में क्या होता है, एस्चुरियन डेल्टा होता है। ठीक है, तो ये कैसा बनता है, वी शेप्ड में बनता है। भारत में देखो थोड़ा अंतर आ जाता है, हम स्पेशलाइजेशन कर देते हैं कि डेल्टा और एस्चुरी में क्या अंतर है, लेकिन रियल में एस्चुरी भी क्या होती है, एक डेल्टा ही होती है, लेकिन रियल में डेल्टा का शेप अलग होता है, एस्चुरी का थोड़ा सा शेप अलग हो जाता है, वो डेल्टा का ही एक टाइप होता है। तो भारत में ज़्यादा डेल्टा मिलते नहीं है, तो ज़्यादातर पंजा का डेल्टा मिलता है और एक एस्चुरियन डेल्टा मिलता है, इसलिए हम उसको डेल्टा और एस्चुरी का अंतर बोल देते हैं। ठीक है, इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल क्या है हमारे पास, नर्मदा नदी। तो नदी जब आती है तो घाट से जब नीचे उतरती है, तो घाट से जब नीचे उतरेगी तो इस प्रकार का कट बना के इसमें चली जाएगी, तो इसी को क्या बोलते हैं, वी शेप्ड का डेल्टा। तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल इसके पास क्या है, नर्मदा नदी का। तो तीन टाइप समझ में आए। तो पहला फैन टाइप का बनेगा, क्लियर, दूसरा बर्ड फुट टाइप का बनेगा और तीसरा वी शेप्ड में बनेगा। हाँ, तो बोल सकते हैं उसको पक्षी पद, मतलब पाद मतलब पैर, हाँ, तो पक्षी के पैर, वो कोई दिक्कत नहीं है, नाम वैसे ही याद हो जाते हैं। बर्ड फुट कोई ऐसा शब्द नहीं है कि हमें बहुत ज़्यादा उसके लिए टेक्निकल टर्म यूज करने पड़ेंगे, बड़ा सिंपल नाम होता है। उसके बाद एक आता है रुंडिड डेल्टा, रुंडिड ट्रंकेटेड डेल्टा, इसको कहते हैं इरोडेड एंड डिसेक्टेड डेल्टा, मतलब इसको एक तरीके से खंडित डेल्टा बोल सकते हो आप। तो इसका निर्माण किससे होता है, किसी भी चीज़ के खंडन से। खंडन मतलब होता है किसी को काट काट के छोटा कर देना। ये समुद्र की जब लहरें आती हैं, जैसे मान लो ये डेल्टा है तो यहाँ समुद्र की लहरें आएंगी, तो इसने तो जो बनाया बनाया ही है, तो समुद्र की लहरें आके उस डेल्टा को क्या करती, पूरी तरीके से इरोडेड कर देते हैं, खंडित कर देते हैं। ठीक है ना, इस टाइप से। जैसे ये डेल्टा तो बना, डेल्टा यहाँ तक था, लेकिन यहाँ पर क्या किया, तो यहाँ पर नदियाँ आ आके क्या किया, नदियों ने इस पूरे डेल्टा को खंडित कर दिया। किसने, सॉरी, समुद्र की लहरों ने। तो नदी ने तो डेल्टा यहाँ तक बनाया था, लेकिन समुद्र की लहरों ने आके इसको पूरी तरीके से क्या कर दिया, खंडित कर दिया। इसका एक ही एग्जाम्पल मिलता है, पापुआ न्यू गिनी। तो पापुआ न्यू गिनी में कोई नदी है छोटी मोटी, वहाँ पर ये डेल्टा आपको मिल जाता है। डेल्टा टोटल कितने टाइप में चला गया आपका, चार प्रकार का मुख्यतः हम डेल्टा डिवाइड करेंगे। तो कौन कौन से हो गए, पहला हो जाएगा चापाकार डेल्टा, दूसरा पंजाकार डेल्टा, तीसरा बर्डवुड डेल्टा, चौथा अरंगुटेड डेल्टा या इरोडेट डेल्टा। क्लियर हो गए? तो ये हो गए डेल्टा की कहानी कंप्लीट। वृक्षाकार डेल्टा नहीं होता, वृक्षाकार तो प्रतिरूप होता, पैटर्न होता है, वो वो नदी का पैटर्न होता है। ये मुहाने की बात कर रहे हैं, ठीक है, वो पैटर्न अलग होते हैं, पैटर्न की स्टडी हम अलग से कर चुके हैं, भारत में सारे पैटर्न मैंने बता दिए। तो पैटर्न अलग होता है, डेल्टा अलग होता है, ठीक है।
कुछ नहीं, सिर्फ शेप में अंतर है। इस शेप को देखोगे तो आपको एक पंजे टाइप का, हाँ वही बता रहा हूं पहले, इस शेप को देखोगे तो इसमें कैसा दिखाई दे रहा है, पंजा टाइप का दिखाई दे रहा है। इसमें आपको पंजा दिखाई दे रहा है। यहां पर क्या हुआ, इसमें एक इस टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा है, तो ये क्या बन गया आपका, एक चाप टाइप का बन जाता है, उसीलिए इसको फैन टाइप का। फैन जो लिया जाता है वो फैन ये वाले नहीं लिए जाते, वो फैन की जब स्ट्रक्चर की बात करते हैं, जो डंडी वाले फैन पहले आपने चलाए होंगे, जो बड़े बड़े फैन, उस फैन से हमेशा स्ट्रक्चर को लिया जाता है। अब ये तो कई टाइप के फैन आते हैं, या गोल वाला फैन हो जाता है उसमें लिया जाता है, ठीक है। तो इसलिए उसको चापा का डेल्टा बोल देते हैं, या फैन टाइप का डेल्टा, या धनुषा का डेल्टा बोल सकते हैं। जैसे धनुष बन जाता है आर्क शेप में जैसे बन जाता है, तो वो आप ले सकते हैं। चलो, तो ये आपके डेल्टा की कहानी हो गई। इसके बाद सेकंड था, तो ये था हमारा पहला सेक्शन जिसमें हमने पढ़ा अपक्षय अपरदन, और अपरदन में पहला नदी अपरदन के द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां। तो जब भी क्वेश्चन आएगा इसमें थ्री मार्कर बहुत सारे बना सकते हो। पूरा इलेवन मार्कर लिखना है तो उसमें आपको लिखना पड़ेगा नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां। तो नदी के द्वारा अपरदनात्मक स्थलाकृतियां, इरोजनल लैंडफॉर्म और डिपोज, दोनों को अलग अलग करके आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अब सेकंड जो पार्ट आता है वो हमारा कौन सा आएगा, विंड, वायु। तो वायु की जब बात करें तो वायु के द्वारा भी क्या हो रहा है, कुछ अपरदन का निर्माण हो रहा है और कुछ क्या होती है, निक्षेप। तो वायु के द्वारा भी क्या होता है, अपरदन होता है, या वायु द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां लिख लेना, लैंडफॉर्म्स, वायु द्वारा निर्मित स्थलाकृतियां। तो एक स्थलाकृति कैसी है, इरोजनल टोपोग्राफी या लैंडफॉर्म्स लिख सकते हैं, और एक ऐसी होती है डिपोजिशनल लैंडफॉर्म या टोपोग्राफी लिख सकते हैं। जैसे नदी ने दो टाइप के बनाए थे, सेम क्या करेगा, विंड भी टू टाइप्स की टोपोग्राफी का फॉर्मेशन करेगा। तो इसमें जो टोपोग्राफी आती है उसके नाम थोड़े अजीब रहेंगे, याद रखना। तो एक टोपोग्राफी आती है जिसको बोला जाता है यारडंग या यारडंग, क्लियर। तो ये टोपोग्राफी का नाम, इसकी कोई हिंदी नहीं मिलेगी, क्या बोला जाएगा इसको, यारडंग। बस आपको पहचानना है कि यारडंग कैसा दिखता है और किसके द्वारा बना है और ये क्या है, इरोजन है या डिपोजिशन है और किसने बनाया है इसको। अभी तो लग रहा है कि विंड ने बनाया है, जब लेकिन एग्जाम में जब एक आएगा तो तब आपको वहां पहचानना है कि अब ये किससे बना है। दूसरा आता है जूजेन, कई जूगेन भी पढ़ लेते हैं, जूजेन या जूगेन, ठीक है। तो अलग अलग तरीके से मिल जाएगा। एक होता है इंसेलबर्ग, इंसेलबर्ग, नाम सबके हिंदी अंग्रेजी में ही मिलेंगे, कोई बाई चांस आपको हिंदी में मिल जाए तो लिख लेना, नहीं तो मुश्किल है। इंसेलबर्ग। और एक होता है मशरूम रॉक, इसको नाम वैसे इसका गारा होता है, इसका वैसे नाम होता है गारा, लेकिन वो मशरूम टाइप का दिखता है इसलिए उसका नाम ही क्या पड़ जाता है, मशरूम रॉक। रियल में नाम उसका क्या है, गारा। हिंदी में भी गारा बोलेंगे, अंग्रेजी में भी गारा बोलेंगे। तो ये चार स्थलाकृतियां आपको पढ़ना है, विंड में बहुत ज़्यादा नहीं है। तो क्या क्या बनेगा इसमें, यारडांग बनेगा, जुजैन बनेगा, इंसेलबर्ग बनेगा और गारा बनेगा। चार स्थलाकृतियां। तो विंड का इफेक्ट ही डेजर्ट में होता है सबसे ज़्यादा, विंड का इफेक्ट ही डेजर्ट में सबसे ज़्यादा होता है, अदर रीजन में नहीं होता। ठीक है, तो ये डेजर्ट के टोपोग्राफी है सारी। विंड हमने कल भी बताया था कि विंड का इफेक्ट हमेशा सबसे ज़्यादा क्या होगा, डेजर्ट में होगा। उसके बाद आती है आपकी डिपोजिशनल टोपोग्राफी। डिपोजिशनल में एक बनते हैं सैंड ड्यून्स, ठीक है, बालू स्तूप। एक बनते हैं बरखान, बरकान भी कई लोग पढ़ लेते हैं इसको, बरकान या बरखान, ठीक है, कई बरखान बोल देते हैं, कई इसको बरखान बोल देते हैं। क्लियर। एक होता है बजाडा, ठीक है, ये एल ओ ई और कर लेना लोएस, लोएस को लोएस ही बोलते हैं, और पेडिमेंट और पलाया, ठीक है। तो ये सारी स्थलाकृतियां आपको याद रखनी है। तो कुछ स्थलाकृतियां कैसी हैं, इरोजनल हैं, कुछ पहला चैलेंज आपके पास यही है कि अभी तो देखो थोड़ी सी पढ़ी है आपने, जब चारों पांचों सेक्शन पूरे इसके पढ़ लोगे टोपोग्राफी के तो फिर वो हौच पौच हो जाएंगी, ग्लेशियल वाली इधर चली जाएंगी। तो पहला सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें यह है कि अगर आपने पहचान लिया कि कौन सी स्थलाकृति किसकी है तो इसी से आपका आंसर सॉल्व हो जाता है। मान लो आपको विंड वाले में लिखना है तो पहले तो ये याद आ जाना चाहिए कि लिखना क्या है। तो जब आपको नंबर ही याद नहीं आ रहा है कि हमें कौन सा पॉइंट लिखना है तो फिर डिटेल का कोई मतलब नहीं होता। तो इसलिए इन टोपोग्राफियों में सबसे बड़ा चैलेंज है कि आपको पहचानना है कि ये विंड से बना है, रिवर से बना है, ग्लेशियर से बना है, सी से बना है या अंडरग्राउंड है। फिर उसमें भी पहचानना है कि ये इरोजनल है कि डिपोजिशनल है। तो अगर ये दो चीज़ें आप पहचान लेते हो तो बड़ी आसानी से थ्री मार्कर आपका हो जाता है। और अगर इलेवन भी आ जाएगा तो सभी में क्या करना है, एक एक दो दो बातें ही तो बताना है, कि ऐसा थोड़ी कि यारडांग के ऊपर ही इलेवन मार्कर लिखना है। तो सभी के बारे में अगर दो दो चार चार बातें बताएंगे तो आपका पूरा क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है, तो एक एक करके इनको आप देख लेते हैं। क्लियर हो गया ये। तो यारडांग, जुजैन, इंसलबर्ग, गारा क्या है, इरोजनल है। सैंड्यून, बरकान, बजाडा, लोइस, पेडिमेंट, प्लाया क्या है, डिपोजिशनल। जिसमें पेड प्लाया वगैरह, लोइस लोइस वगैरह हम पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं। तो देखें तो इसमें सबसे पहले स्थलाकृति है आपकी ब्लो आउट। ये हालांकि स्थलाकृति नहीं है, एक टर्म आता है ब्लो आउट। ब्लो मतलब उड़ना, आउट मतलब बाहर चले जाना। ये कोई ऐसी टोपोग्राफी नहीं है, सिर्फ एक टर्म यूज किया था ब्लो आउट। तो ब्लो आउट इस तरीके की स्थलाकृति मिलती है, जैसे आप देखो समझ सकते हो इसको, जैसे ये अभी सरफेस कैसा दिखाई दे रहा है आपको, प्लेन दिखाई दे रहा है, तो ये डेजर्ट एरिया होगा, डेजर्ट में इफेक्ट पड़ेगा इसका। लेकिन इसी में जब विंड आएगी तो विंड आएगी तो विंड ऐसा थोड़ी कि ऊपर ऊपर चलेगी, तो विंड का फोर्स किस पर लगता है, सरफेस पर भी। तो जब सरफेस पर फोर्स लगाती है तो यहाँ से इस एरिया से इसने क्या किया, कुछ मिट्टी निकाल कर उड़ा दी, तो यहाँ पर क्या होगा, एक गड्ढा टाइप का बन जाएगा। इसी गड्ढे को क्या बोला जाता है, ब्लो, ब्लो आउट। ठीक है, तो इस तरीके का देखोगे ये नेचुरल है, वो तो बनाएगा तो यहाँ देखोगे पूरी चारों तरफ से ऊंचाई है और बीच में क्या बना हुआ है, गड्ढा बना। ये खोद के नहीं बनाया है, ये गड्ढा कैसे बना हुआ है, विंड ने बनाया और एक दिन में नहीं बताया, टाइम लगा होगा। ठीक है, समझ में आ गया ब्लो आउट क्या होता है। कोई ऐसी डेफिनेशन नहीं, सिर्फ समझ लेना कि ब्लो आउट क्या है, विंड क्या एक इरोजनल लैंडफॉर्म है। ठीक है, गड्ढा टाइप का बन जाता है उसी को बोल देते हैं ब्लो आउट। ठीक है, हमेशा डेजर्ट में बनेगा। इसके बाद एक टर्म यूज होता है, ये आपने समझ ही गए होंगे क्या है यहाँ पर, पेनी प्लेन नहीं है ये, इसको बोलते हैं इंसेलबर्ग। इंसेलबर्ग का एक नाम और होता है बॉर्न हार्ट। तो इंसेलबर्ग को ही क्या बोला जाता है, बॉर्न हार्ट बोला जाता है। बॉर्न हार्ट क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसकी स्टडी सबसे पहले बॉर्न हार्ट ने दी थी, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया, बॉर्न हार्ट। बात समझ में आ गया। तो बॉर्न हार्ट कोई स्थलाकृति का नाम नहीं है, इसकी खोज सबसे पहले इस व्यक्ति ने की थी, इसलिए इसको बॉर्न हार्ट टोपोग्राफी भी बोलते थे। तो बॉर्न हार्ट में आपको जो लैंड स्ट्रक्चर होगा तो इस टाइप के पिलर से दिखाई देंगे, गुंबद टाइप के है, ये मशरूम टाइप का। लेकिन मशरूम में क्या होता है, जो नीचे का जो पिलर रहेगा ये वो काफी छोटा हो जाता है, लेकिन इसमें आप देखोगे कि एक गुंबद टाइप का दिखाई दे रहा है, नीचे बहुत ज्यादा इरोडेड नहीं है। तो ये पहले ऐसा नहीं था, पहले ये बड़ी चट्टान होगी, लेकिन विंड ने लगातार इसको क्या कर दिया, इरोज्ड करके एक गुंबद टाइप का बना दिया। तो इसी स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, इंसेलबर्ग। तो कैसे लिखेंगे, तो मरुस्थलीय क्षेत्रों में अपरदन चक्र के अंत में मरुस्थलीय सतह पर अपरदन द्वारा छोड़ी गई छोटी-छोटी पहाड़ियां या टीले को क्या बोलते हैं, इंसेलबर्ग। तो इतनी डेफिनेशन नहीं लिखनी, सिंपल याद रखना, मरुस्थलीय क्षेत्र में मिलने वाले छोटे-छोटे टीलों को इंसेलबर्ग कहा जाता है, सिर्फ इतनी याद रखना। और बना किससे है, वायु के द्वारा। ठीक है, क्या हुआ वायु के द्वारा, तो वायु अपरदन द्वारा मरुस्थलीय क्षेत्रों में निर्मित छोटे-छोटे टीले क्या कहलाएंगे, इंसेलबर्ग कहलाएंगे। बस शॉर्टकट याद रखो, छोटे-छोटे टीले क्या कहलाएंगे, इंसेलबर्ग कहलाएंगे।
और इन इंसेलबर्ग को क्या बोला जाता है? बर्न हार्ट बोला जाता है। तो बर्न हार्ट आ जाए या इंसेलबर्ग आ जाए, दोनों का मतलब एक होगा। ठीक है, वैसे डेफिनेशन नोट्स में भी लिखी हुई है, वहां से पढ़ सकते हो। ठीक है, और लिखना हो तो अपने शॉर्टकट तरीके से बना लेना कि ये होता क्या है। बस की पॉइंट आपके दिमाग में रहना चाहिए, किससे बना, कहाँ बना और कैसे बना। ठीक है, विंड के द्वारा बना, डेजर्ट में बना और इरोजन से बना। कैसा दिखता है? टीले टाइप का दिखाई देता है। बात खत्म हो गई, हो गया इतना। देखिए तो दो स्थलाकृतियां हो गई, एक ब्लो आउट हो गया और एक क्या हो गया, इंसलबर्ग हो गया। इसके बाद एक स्थलाकृति आती है ये वाली। तो यहां पर ये देखोगे जैसे किसी ने ऊपर पत्थर रख दिए, ये रखे नहीं है, ये ऑटोमेटिक बने हुए हैं। तो ये इस टाइप की स्तूप टाइप के दिखाई देंगे, जिनके ऊपर क्या है, इस तरीके की छोटी छोटी चट्टानें मिल जाती हैं, जैसे किसी ने रख दी हो इनके ऊपर। तो इस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, जूजैन। तो ये स्ट्रक्चर क्या कहलाएगा आपका, जूजैन। क्या लिखेंगे इसके बारे में? तो मरुस्थलीय भागों में स्याही दानी के समान एक मेज के आकार की भू आकृति को जुगैन कहा जाता है या जूजैन कहा जाता है। इंक पॉट जैसे होता है ना, इंक पॉट, जैसे इंक पॉट देखा होगा, अभी तो नहीं आते, पहले देखा होगा दवात बनाई जाती, ऊपर ढक्कन रहता था, तो वही है, ये दवात बना हुआ है, ऊपर क्या लगा हुआ है इसका, ढक्कन लगा हुआ है, नेचुरली बना हुआ, मैंने नहीं रखा, नेचुरली बना हुआ है, इरोजन से बना हुआ, विंड ने काट के बना है। पहले पर्वत हो, कोई बड़ी चट्टान होगी, विंड ने उसको काट के बना दिया। विंड काट के कैसा शेप बनाएगी हम डिसाइड नहीं कर सकते, हमने उसकी स्टडी की है बाद में कि ये विंड के इरोजन से दिया है, और उन्होंने ज्योग्राफरों ने अलग अलग टाइप के इनके नाम रखे हुए हैं। ठीक है, ये विंड ने बनाए हैं, कोई अपनी तरफ से नहीं बनाना कुछ भी। हमें देखो ज्योग्राफी में होता है जो बन गया उसकी स्टडी करना है, साइंस नहीं है कि कैसे बना। नेचर ने जो बना दिया है उसको सिर्फ आपको पढ़ना है कि ये नेचर ने ऐसा बनाया है, पहला कैसे था पता नहीं। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर कैसा दिखाई दे रहा है, एक टेबल टाइप का या इंक पॉट टाइप का दिखाई देता है। तो इंक पॉट से इसको याद रखना, एक स्याही दानी टाइप का बन जाएगा। अगला स्ट्रक्चर आता है इसके अंदर, ये स्ट्रक्चर देखो, ये हो गया ना सभी का, देख लो जिनका रह गया, तो जूजैन हो गया। और अगला स्ट्रक्चर आएगा यारडांग। ठीक है, इंसलबर्ग, जूजैन और यारडांग। यारडांग ये स्ट्रक्चर आपका देखोगे मरुस्थलीय क्षेत्र में जैसे बहुत बड़ी रेल टाइप की खड़ी हुई है, लेकिन ये एक बहुत लंबा स्ट्रक्चर है, लेकिन अगर इसकी एक सिंगल पिक्चर देखोगे तो आपको इस टाइप की दिखाई देगी। ये सिर्फ एक सिंगल स्ट्रक्चर है और ऐसे पता नहीं कितने स्ट्रक्चर लाखों में बने हुए। तो इसकी जो पहचान होती है वो ये माना जाता है कि इसका जो स्ट्रक्चर बनेगा वो इस टाइप का बनेगा, थोड़ा सा एक साइड, जैसे विंड ने ये माना जाता है कि इधर से इरोजन किया होगा और ये इस टाइप का झुका हुआ थोड़ा सा स्ट्रक्चर बन जाता है।
क्लियर हो गया। और उसको लंबे में देखोगे तो यहाँ पर ये भी उस तरफ को झुके हुए हैं, तो कहीं ना कहीं विंड ने उस साइड से क्या किया है, इरोजन किया हुआ। तो ऐसे इनके बहुत बड़े बड़े ग्रुप मिल जाते हैं, आप एक सिंगल स्ट्रक्चर से भी समझ सकते हो। देखेंगे कैसे इसको, देखें जरा। तो ऐसी चट्टानी कटक, क्योंकि ये लंबे में बन रहा है तो इसको क्या बोला जाएगा, कटक बोला जाएगा, रिज होगा, जिसका एक तरफ का निचला हिस्सा अत्यधिक कटा होता है। इधर से क्या हो रहा है, इरोजन ज्यादा हो रहा है, और ऊपर का भाग आगे की ओर बड़ा होता है। बात समझ में आएगा? तो लैंड फॉर्म को देखकर ही आपको उसकी डेफिनेशन लिखनी होती है। तो अगर ये याद रहेगा तो आप उसको लिख सकते हैं कि एक ऐसा स्ट्रक्चर जिसमें नीचे का भाग काफ़ी ज़्यादा इरोज्ड होता है और ऊपर का भाग आगे की ओर निकला होता है, उसको क्या बोलते हैं, यारडांग बोलते हैं। ठीक है, लिख लो जल्दी, यारडांग। ठीक है, और रिज के रूप में मिलेगा, लंबी लंबी श्रृंखला इनकी मिल जाती है, ग्रुप्स में रहते हैं, तो एक क्या बन जाएगा, कटक टाइप का बन जाएगा। तो एक ऐसा कटक जिसका ऊपरी हिस्सा आगे हो, निचला हिस्सा पीछे की तरफ हो। ठीक है, तो क्या बन गया, यारडांग। तो ब्लो आउट हो गया, ब्लो आउट के बाद इंसेलबर्ग, इंसेल के बाद के बाद जूजेन। जूजेन कैसा दिखाई देगा, इंक पॉट का दिखाई देगा। ब्लो आउट में क्या हो जाता है, गड्ढा बन जाता है। जूजेन इंक पॉट है, और यारडांग कैसा है, कटक टाइप का है। कटक का ऊपरी हिस्सा आगे निकला हुआ, निचला हिस्सा पीछे रहे। तो आप डायरेक्ट याद रखिए कटक टाइप का बन जाएगा। इसके बाद एक स्ट्रक्चर आता है, ये है आपका मशरूम रॉक। देखो एक बहुत बड़ा मशरूम रॉक है, तो ये स्ट्रक्चर है, तो ये किसने बनाया है, विंड ने। पहले नहीं होगा, पहले ये माना जा रहा होगा कि ये चट्टान है, लेकिन विंड ने आके इसको पूरी तरीके से क्या कर दिया, इरोज्ड कर दिया। बात समझ में आ गया? हाँ बोल लो। हाँ ऊपर से क्यों नहीं हुआ, वो बोलने वाला था, वही आपने पहले बोल दिया। चट्टान में अपरदन वही होता है जहां चट्टान सॉफ्ट होगी। तो इसमें यह माना जाता है कि यहाँ पर चट्टान सॉफ्ट रही होगी, यहाँ पर चट्टान इसकी अपेक्षा हार्ड रही होगी, तो वो सॉफ्ट वाले पार्ट को इरोज्ड कर देगी, ऊपर वाला पार्ट रह जाएगा। ठीक है, ये कारण होता है। जिस टाइप जो कोई जहां पर भी इरोजन हो रहा है वहां मान लेना कि चट्टान उस साइड अपर वो जो अदर रीजन है उससे सॉफ्ट रही होगी, तो सॉफ्ट वाला पार्ट जल्दी इरोज्ड हो जाता है। तो मशरूम में चट्टान में अगर नीचे वाला पार्ट सॉफ्ट है तो वो जल्दी इरोज्ड हो जाएगा, ऊपर वाला इरोज्ड नहीं होगा। अगर ऊपर सॉफ्ट होता तो ऊपर का इरोज्ड हो जाता, नीचे वाला वहीं का वहीं बना रहता, तो वैसे टेबल आपका बन जाता, तो उसकी जरूरत ही नहीं थी बनाने की। तो इसी को क्या बोला जाता है, गारा। तो मशरूम रॉक को ही बोला जाता है गारा। ठीक है।
Inselberg formation due to wind through erosional process. हाँ इतना काफ़ी है, बस दो तीन चीज़ें बता दो, ठीक है। हमेशा दो तीन चीज़ें बतानी है। देखो दोबारा से सुन लो, कोई भी लैंडफॉर्म अगर आपसे थ्री मार्कर में आता है तो पहली चीज़ आपको क्या बताना है कि इसकी क्रिया क्या है, किस प्रोसेस से बना है, किस प्रोसेस से बना है। चार पांच हमारे पास ऑप्शन होंगे। विंड का ऑप्शन है, अंडरग्राउंड वाटर का ऑप्शन है, ग्लेशियर ऑप्शन है, नदी का बहता हुआ ऑप्शन है और सागर की लहरें हैं। इनमें से कोई भी हम आंसर लिख सकते हैं। दूसरा आता है कि ये इरोजन है या Weathering है, ओ सॉरी डिपोजिशन है, मतलब ये इरोजन से बना है या डिपोजिट से बना है। जैसे ये हो गया स्थलाकृति, तो ये क्या है, किससे बना है, विंड से, तो विंड प्रोसेस से बना है। क्या है, इरोजनल है, बस दिखता किस टाइप का है। तीसरा जो हमें बताना है, तो किसी का तो स्ट्रक्चर बताना होता है, वो कईयों के डायरेक्ट एग्जाम्पल मिल जाते हैं। अब इसमें आपको एक्सप्लेन नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट समझ में आ रहा है कि ये मशरूम टाइप का है। बात समझ में आ गया, तो मशरूम टाइप का स्ट्रक्चर आपका बन गया। बस इतना दिमाग में रहना चाहिए, इससे ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। बात समझ में आ गया। हाँ, प्रोसेस अगर थोड़ी सी लिखनी पड़ जाए तो जहां पर भी समझ लो अपरदन हो रहा है, वहां चट्टान कैसी रही होगी, सॉफ्ट रही होगी, ठीक है। तो क्या था, उष्ण मरुस्थलीय भागों में छतरी के आकार या मशरूम के आकार की चट्टान को अम्ब्रेला रॉक या पेडेस्टल रॉक भी बोल देते हैं। इसी को एक नाम और दिया जाता है पेडेस्टल रॉक। मशरूम तो हमारी सामान्य भाषा में एक शब्द दे दिया गया है, ठीक है। तो मशरूम तो इसको नाम दिया गया, अम्ब्रेला भी बोल सकते हैं, छाता टाइप का भी ऐसा ही होता है, ठीक है। एक पेडेस्टल टर्म होता है ज्योग्राफी में, तो इसी को दो तीन नाम मिल गए, मशरूम रॉक, गारा रॉक और पेडेस्टल रॉक, ठीक है। तो तीनों में कोई आ जाए, तीनों का मतलब एक ही रहेगा। पेडेस्टल रॉक पूछ ले, गारा रॉक पूछ ले, मशरूम रॉक आ जाए, अम्ब्रेला रॉक आ जाए, सभी का मतलब एक है। विंड इरोजन से बनी हुई। इसके बाद कुछ और स्थलाकृतियां मिलती हैं, जैसे हमने पढ़ा था यहाँ पर, इसको पहचानोगे ये क्या होगा, ये तो इरोजन था, तो ये मरुस्थल के अंदर बनने वाले छोटे छोटे क्या हैं, ड्यून्स हैं। तो हवा एक तरफ से आती है, जैसे ये ड्यून यहाँ पर, तो हवा इस साइड से आएगी, इस साइड की मिट्टी उठा के इधर डाल देगी, और ये फिक्स नहीं है, यहीं पर रहेगा। हो सकता है कल आप घूमने जाओ, यहाँ पर जो मिट्टी है ये उठकर इस साइड जगह चली जाए और इधर से फिर इस टाइप का स्ट्रक्चर यहाँ पर बन जाए। ये कभी भी स्थायी नहीं होते। जैसे जैसे विंड चलती है, इधर की मिट्टी रोज होके पीछे की तरफ डिपॉजिट हो जाती है। क्लियर हो गया। तो इसी को बोला जाता है सैंड ड्यून्स, बालू स्तूप। हिंदी में क्या बोलेंगे, बालू स्तूप। तो ये कैसे रहेंगे, फिक्स नहीं रहेंगे। और बालू स्तूप में ही एक स्ट्रक्चर और हमने पढ़ा था जिसको क्या बोलते हैं, बरकान।
तो बालू स्तूप का एक बड़ा स्ट्रक्चर अगर हम ले लें तो वो क्या कहलाएगा? बरकान कहलाएगा। तो इसके अंदर जैसे इसी में समझोगे तो ये इस टाइप का बन जाता है पूरा, एक साइड से रोजन रहेगा और इस साइड पूरा क्या हो जाएगा? डिपॉजिट हो जाएगा। तो इधर से रोजन होगा और इधर मिट्टी क्या होती जाएगी? डिपॉजिट होती जाएगी। तो बरकान एक सिंगल स्ट्रक्चर है, सैंड ड्यून्स बहुत सारे होते हैं, तो उसी सैंड ड्यून का एक सिंगल स्ट्रक्चर ले लोगे तो क्या कहलाएगा? बरकान। तो बालू स्तूप को ही क्या बोला जाता है? बरकान। वो कोई अलग स्ट्रक्चर नहीं है। तो जो बालू स्तूप है उसी बालू स्तूप से इधर से रोजन होगा, मिट्टी पूरी इस साइड चली जाएगी, तो एक स्ट्रक्चर टाइप का बन जाएगा, उसी को क्या बोलेंगे? बरकान। तो ये दोनों चीजें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, बालू स्तूप और बरकान। कहाँ पर मिलेंगे ये? मरुस्थलीय क्षेत्रों में, डेजर्ट में मिलेंगे। किसने बनाए हैं? विंड ने बनाए। कैसे बनाए हैं? इरोजन या डिपोजिशन? तो डिपॉजिट हुआ है। आप कहेंगे इरोजन भी हो रहा है, लेकिन इरोजन करने की उसको जरूरत नहीं, वो पहले से मिट्टी है, इसलिए मेन फैक्टर यहाँ पर क्या है? डिपॉजिट। ठीक है, बढ़े आगे। ये कहलाते हैं आपके सैंड ड्यून और बरकान। ये क्या है? आ रहा है समझ में कुछ? इसको पठार भी बोल सकते हो, इसको मैदान भी बोल सकते हो। क्या हो सकता है फिर? लॉइस का मैदान और लॉइस का पठार, दो शब्द पढ़े थे हमने। तो ये मिट्टी का जमा हुआ है पूरा, ये मिट्टी का पूरे का पूरा क्या है, इस तरीके सीढ़ियां बन गई, मिट्टी का पूरा जमाव है। तो ये मिट्टी के ढेर किसने जमा किए हैं? विंड ने। कहाँ से लाई होगी? डेजर्ट से। और इसके सबसे बड़े एग्जाम्पल कहाँ मिल जाते हैं? चाइना के अंदर। तो लोइस के सबसे बड़े मैदान कहाँ मिलते हैं? चाइना में, जिसके ऊपर क्या है? एक डेजर्ट है। कौन सा डेजर्ट है? गोबी डिजर्ट। तो गोबी डिजर्ट से जब विंड चली होगी, एक दो दिन की कहानी नहीं है, तो लंबे समय तक जब विंड आती है तो विंड धीरे धीरे क्या करती है, यहाँ पर मिट्टी का डिपॉजिट कर देती है। उसी को क्या बोलते हैं? लोएस का मैदान। और जब इसी को हम लोएस का पठार भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें, और ये सबसे ज़्यादा कहाँ मिल जाते हैं? चीन के अंदर। क्लियर हो गया। लोएस का मैदान कहाँ में, किससे बना है? हवा के द्वारा। क्या है? डिपॉजिट है। तो जब नदी किसी मरु, हवा किसी मरुस्थलीय क्षेत्र से चलती है तो वहाँ की बालू को उठाकर किसी दूसरी जगह पर डिपॉजिट कर देती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे चीन, चीन के ऊपर क्या है? मंगोलिया का मरुस्थल है, ठीक है। तो वहाँ से गोबी का डेजर्ट है, वहाँ से सारे डेजर्ट को उठा के कहाँ डाला गया है? चाइना में। उसी को बोल देते हैं लोएस का मैदान। पहले भी एक दो बार पढ़ चुके हैं। इसके अलावा एक स्ट्रक्चर आता है, इसी के साथ जुड़ा हुआ है, लेकिन इसकी स्टडी हम किसमें कर लेते हैं? सेमी एरिड्स में। एक होता बिल्कुल एरिड, जैसे अभी तक हमने जो स्ट्रक्चर पढ़े वो कैसे थे? एरिड वाले थे। ये स्ट्रक्चर है उसी के प्रोसेस में विंड की ही रहेगी मोस्टली, लेकिन इसको किसमें ऐड किया जाता है? एक अलग स्ट्रक्चर उसमें हेडिंग बना सकते हो, सेमी एरिड लैंडफॉर्म्स।
ठीक है ना। एक तो देखो क्वेश्चन पूछने का एक होता है कि विंड के थ्रू बनने वाले लैंडफॉर्म्स, और उसी का दूसरा आंसर क्वेश्चन आ सकता है एरिड लैंडफॉर्म, शुष्क स्थलाकृतियों की व्याख्या कीजिए। तो शुष्क में जो मैंने अभी आपको दो तीन डिपोजिशनल बताई, दो तीन इरोजनल बताई, लेकिन अगर आपसे आ जाए कि अर्ध शुष्क स्थलाकृतियों के बारे में बताएं, तो अर्ध शुष्क स्थलाकृतियों में कौन सी आ जाएंगी, ठीक है ना। तो उनके नाम अभी दिखाते हैं आपको क्या क्या नाम आएंगे। तो एक हेडिंग डाल लेना सेम उसी के अंदर, विंड वाले में तो विंड में एक एरिड टोपोग्राफी आती है और एक सेमी एरिड आती है, तो एक हेडिंग बना लेना उसी में सेमी एरिड। तो पहले तो सेमी एरिड को समझ लें कि सेमी एरिड का फॉर्मेशन कैसे होता है, और इसमें याद रखना थोड़ा सा चेंज आ जाता है, इसमें एक पॉइंट का चेंज आ जाता है, इसमें फ्लूवियल वर्क भी काम करता है। विंड तो वर्क करेगा ही यहाँ पर, विंड के साथ साथ सेमी एरिड में कौन काम करता है, इसको अलग हेडिंग बना लेना सेमी एरिड को। तो नदी का मतलब नदी का नहीं, फ्लूवियल का मतलब नदी नहीं होता, फ्लूवियल का मतलब होता है बहता हुआ पानी। नदियां नहीं आएंगी यहाँ पर, सिर्फ पहाड़ों से बहने वाला पानी को लिया जाता है यहाँ पर। जैसे कोई बरसात हो रही है तो क्योंकि सेमी एरिड है ना, क्योंकि सेमी एरिड में थोड़ी बहुत तो बरसात होगी, एरिड में तो बिल्कुल बरसात नहीं होती, सेमी एरिड में थोड़ी बहुत बरसात होती है। तो यहाँ पर जो बरसात होगी उस बरसात के इफेक्ट से इनका फॉर्मेशन होता है। तो इनमें क्या क्या चीजें आती हैं, मान लो कि अभी स्ट्रक्चर को समझ, ये आपका शुष्क प्रदेश है, यहाँ पर ये क्या है, पूरे का पूरा एरिड रीजन है। इस एरिड रीजन में मान लो कोई मरुस्थल है, उस मरुस्थल से हवा चलती है, विंड चलेगी, और उस विंड ने यहां पर आके क्या किया, इस मिट्टी का निक्षेप कर दिया, उसी को क्या बोलेंगे, लोएस का मैदान। तो ये कौन सा क्षेत्र था हमारा पूरे का पूरा एरिड। लेकिन इस एरिड से जैसे हम इस साइड जाएंगे, जैसे मान लो आप चाइना से ऊपर से जाते हैं, मंगोलिया से आते हैं, तो वो एरिड रीजन है। एरिड से जैसे जैसे आप चाइना की तरफ बढ़ जाएंगे तो आपका कैसा आ जाएगा, सेमी एरिड। और बिल्कुल चाइना के पूर्वी क्षेत्र में चले जाएंगे तो पूरा क्या है, ग्रीनरी एरिया है, पूरा प्लेन एरिया आ जाएगा। एरिड के पास में ही क्या हो सकता है, कोई सेमी एरिड रीजन हो सकता है। तो ये तो इस साइड से हो गया था, तो इस साइड से हवा चली, यहाँ पर लोएस का मैदान आया। अब आप इस साइड से आ जाए तो यहाँ पर मान लो कोई पर्वत है या कोई छोटी मोटी पहाड़ी है, क्लियर। उस पहाड़ी से क्या हो रहा है, यहाँ पर बरसात होगी थोड़ी बहुत, तो यहाँ पर जो बरसात होती है, यहाँ पर जो वर्षा होगी, उस वर्षा से क्या आएगा, वाटर। उसी वाटर को बोलते हैं फ्लूवियल प्रोसेस। जब ये वाटर उस पहाड़ी से नीचे जाएगा तो स्वाभाविक है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ कटाव करेगा। तो इन जगहों पर जितनी ये जगह है, इन सारी जगहों पर जब पानी नीचे उतरेगा तो उस ऊंचे पहाड़ को धीरे धीरे क्या करेगा, कटाव करेगा। तो वो पहाड़ उतना ऊंचा नहीं रह जाएगा जितना पहले ऊंचा था। तो जैसे ये मान लो पहले पूरा इतना ऊंचा था, लेकिन यहां से पानी उतरेगा तो आगे वाले क्षेत्र को क्या कर देगा, नीचे कर देगा। तो पर्वत की चोटी के पास में ढाल क्या हो जाती, बिल्कुल मंद हो जाती। वो मंद पहले नहीं थी, पहले ये मान लो इस तरीके का था, अब ये क्या हो चुका है, इस तरीके का हो चुका है।
तो अब ये यहाँ पर क्या आ गया, ज़्यादा हो गया, ये स्लोप आ गया। तो यहाँ पर नदी का जब पानी आया, जब बहता हुआ पानी आया, उसने इस पार्ट को क्या कर दिया, पूरा काट दिया। तो इसी पहाड़ी के बिल्कुल नीचे वाला जो क्षेत्र होता है उसी क्षेत्र को क्या बोलते हैं, पेडीमोंट। एक मैंने अपलेशियन पर्वत में एक टर्म पढ़ाया था, आपको याद होगा, क्या नाम था उसका, पेडमोंट। और ये क्या है, पेडीमेंट। दोनों में अंतर है, नहीं तो वहां पहुंच जाए सर वहां तो आपने कुछ और पढ़ाया था, पहुंच भी गए होंगे एक दो लोग, है ना, पता था मुझे पहुंच जाओगे। वो पेडमोंट था, ये क्या है, पेडीमेंट है। वो पेडमोंट कैसे बनता है, जब पर्वत ऊपर उठता है तो कुछ हिस्सा ऊपर नहीं उठ पाता, वो फुटिल माउंटेन होते हैं, पर्वत पदीच प्रदेश होते हैं। तो उसकी स्पेलिंग अलग है, अभी बता दूंगा क्या स्पेलिंग है। तो इसी को क्या बोला जाता है, तो ऊपर का जो क्षेत्र होता है सबसे ऊपर का, वो नीचे लिखा हुआ, इसके ऊपर का क्षेत्र को बोलते हैं वादी, और वादी के नीचे क्या बन जाता है, पेडमोंट। और पेडमोंट के बाद जितना भी इरोज्ड मटेरियल है वो इस पर्वत के तल, तली में क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से जमा हो जाएगा। जैसे हमने वहां पर पढ़ा था बांगर वगैरह जमा होता, बाबर बांगर पढ़े थे सारे, उसी टाइप से। लेकिन यहाँ पर वो नदी के द्वारा बनता है, लेकिन यहाँ पर कोई नदी नहीं है, सिर्फ एक पहाड़ से बहता हुआ पानी आ रहा है, कभी वो बहेगा कभी नहीं बहेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, इस प्रकार से पूरे का पूरा एक बड़े बड़े बोल्डर का निक्षेप कर देगा। इस बोल्डर को क्या बोलते हैं, बजाडा। तो बजाडा कहाँ मिलता है आपको, तो आपको जब बजाडा लिखना हो तो बताएंगे पिडमोंट के नीचे किस रचना को क्या बोलते हैं, बजाडा। और पेडमोंट, पिडमोंट किसे बोलते हैं, बजाडा के ऊपर किस रचना को, पिडमोंट। तो एक को बेस बता के दूसरे का आंसर बता दो। अब क्या होगा, तो पर्वत के नीचे क्या रही होगी, एक घाटी रही होगी। तो कोई भी पर्वत उसके नीचे क्या मिलता है, एक स्लोप मिलता है। इस स्लोप के अंदर क्या होता है, इस स्लोप को बोला जाता है, जैसे ये पूरे का पूरा स्लोप है, इस स्लोप को बोला जाता है बालसन। ये जो पूरा का पूरा स्लोप बन रहा है, इस स्लोप का नाम क्या होता है, बालसन। तो सेमी एरिड रीजन में बनेगा। सेमी एरिड रीजन में पर्वत घाटी के नीचे के, जैसे इधर भी ऊंची पहाड़ी है, इधर भी ऊंची पहाड़ी, चारों तरफ ऊंची ऊंची पहाड़ियां, तो बीच का जो क्षेत्र रहेगा उसको क्या बोलेंगे, बालसन। अब स्वाभाविक है कि पानी इधर से भी आ रहा है और हो सकता है इधर से भी कभी बरसात का पानी आ जाए। तो जब यहाँ पर पानी इस जगह पर आएगा तो उस पानी के द्वारा ये बालसन भर जाएगा। तो बालसन में क्या होगा, पूरे का पूरा भराव हो जाएगा। उसी बालसन में भरे हुए पानी को क्या बोलते हैं, पलाया लेक। सोनेरन मरुस्थल और मैक्सिको में ये ज़्यादातर मिल जाते हैं। तो पलाया क्या है, एक झील है, ठीक है। पलाया क्या है, एक झील है जिसमें नदी का पानी भरा रहता है, और वो किस जगह पर पानी भरता है, तो बालसन क्षेत्र में निर्मित झील को क्या बोलते हैं, पलाया झील। बात समझ में आ गया? तो बालसन क्षेत्र में निर्मित झील को क्या बोलते हैं? पलाया झील। अब ये पानी कहाँ से आया था? पर्वत से। तो स्वाभाविक है पर्वत के अंदर चट्टानों को तोड़ा है तो चट्टानों को अपर्दित अपक्षित करके इसने वहां से नमक भी निकाला होगा। तो ये पानी के अंदर क्या रहेगा? नमकीन रहेगा। जब नमकीन रहेगा तो लंबे समय तक पानी भरा रहेगा, तो ये नमक क्या होगा? यहाँ पर जमा हो जाएगा नीचे नीचे। तो नीचे जब नमक जमा होने लगेगा उसी को बोला जाता है चौट। तो बालसन की तली में जमा लवणों को क्या बोलते हैं? चौट। बात समझ में आ गया? जैसे नौक चौट, किसकी राजधानी है नौक चौट? अफ्रीका महाद्वीप में किसी की राजधानी है? याद करना किसकी राजधानी? नौक चौट। सर्च करो किसकी राजधानी, ढूंढो। तो इतनी बात समझ में आई? तो ये सारी जगह चीजें एक ही जगह पर मिलेंगी। तो पहले वाडी मिलेगा, वाडी की हमें जरूरत नहीं है ज़्यादा, पहले मिलेगा पेडिमेंट, उसके नीचे मिलेगा बजाडा, बजाडा के नीचे मिलेगा बालसन, और बालसन में जो पानी भरेगा उसको बोलेंगे पलाया। बात समझ में आ गई? और इस साइड का तो हम पढ़ ही चुके हैं। और याद रखना जो लोएस का मैदान है, लोएस का मैदान अकेला विंड के प्रभाव से नहीं बनता है, विंड का प्रभाव ज़्यादा है। तो लोएस का मैदान, तो ये मिट्टी जब आई होगी तो वो मिट्टी जम चुकी है पूरी तरीके से। वो कैसे जमी होगी? पानी के द्वारा। तो इधर तो शुष्क प्रदेश है, लेकिन उसके बगल में क्या है? अर्ध शुष्क प्रदेश है। तो इसमें तो बरसात होती होगी ना, तो इस बरसात का कुछ पानी क्या होता है इसके ऊपर आ जाता है। तो एक तरफ से रेत जमा होती रहती है, उसके ऊपर क्या होता है? पानी आता है, वो रेत गीली हो के क्या है धीरे धीरे जमा हो जाती है। उसी को क्या बोलते हैं? लोएस का मैदान बोलते हैं। तो प्रभाव इसमें विंड का ही माना जाएगा, नदी का उसको बनाने में कार्य है, लेकिन बहुत सॉरी वर्षा काम करती है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है। लाया कौन था उसको? विंड। समझ में आ गए ये? अब यहाँ पर कुछ टर्मों को पढ़ें। जैसे एक शब्द आपसे आता है पेडिमेंट। क्या नाम है? पेडिमेंट, ये वाला शब्द जो हमने पढ़ा था पेडिमेंट। तो पेडिमेंट क्या है? Erosional surface by fluvial process. बात समझ में आ गया? इन सेमी एरिड रीजन। तो अर्ध शुष्क प्रदेशों में अपरदनात्मक स्थलाकृति या जलीय प्रक्रम द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थलाकृति। लिख लो इसको, erosional surface by fluvial process, अपरदनात्मक स्थलाकृति किसके द्वारा? जलीय प्रक्रम। तो जलीय प्रक्रम द्वारा निर्मित अपरदनात्मक स्थलाकृति को क्या बोलते हैं? पेडीमेंट बोलते हैं। क्लियर हो गया? और कहाँ बनेगी ये? सेमी एरिड में बनेगी। पलाया, हाँ राजस्थान में भी पलाया के थोड़े बहुत कई बार एग्जाम्पल मिल जाते हैं, राजस्थान में भी मिल जाते हैं।
अब ये हो गया पेडीमेंट। अब शब्दों का हेरफेर समझ लेना क्या है, पेडीमेंट स्पेलिंग को समझ लेना। ये क्या है? पेडीमोंट। पहले है पेडीमेंट और इसकी जगह सिर्फ ये शब्द चेंज हो गया, क्या बन गया? पेडीमोंट। तो इस पूरे एरिए को बोला जाता है पेडीमोंट, जिसके अंदर पेडीमेंट भी शामिल होता है, बजाडा भी शामिल होता है और प्लाया भी शामिल होता है। तो इन पूरी स्थलाकृति को एक साथ अगर हम मिला दें तो उसको क्या बोलते हैं? पेडीमोंट। तो अगर आपसे पूछा जाए पेडीमेंट और पेडीमोंट क्या है, अर्ध शुष्क प्रदेशों में पेडीमेंट, बजाडा और पलाया के कंबाइंड रूप को ही क्या बोला जाता है? पेडीमोंट। और इनकी हिंदी नहीं है याद रखना, अंग्रेजी में याद रखने पड़ेंगे। पेडीमेंट, और अंग्रेजी में लिख के याद करना स्पेलिंग के साथ, क्योंकि सिर्फ स्पेलिंग का खेर बदला उधर, शब्द एक जैसे हैं सारे। तो पेडीमेंट, पेडीमोंट, और एक होता है, अब देखो, अब इसमें मॉन्ट का, ये मॉन्ट है, यहां पर भी मॉन्ट है, लेकिन ये स्पेलिंग चेंज होगी। पी ई आई डी था, डी आई था, लेकिन आई इस साइड आ गया, ई के इधर, तो स्पेलिंग वही है पी आई ई डी, तो इसको क्या बोलेंगे? पिडमोंट। ये पेडीमेंट, पेडीमोंट, पिडमोंट, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे? अंतर है, ये है पेडीमेंट, फिर हो जाएगा पेडीमोंट और फिर हो जाएगा पिडमोंट। तो जो पिडमोंट है वही है फुटिल ऑफ हिमालय या माउंटेन्स। तो पर्वतों के जो पर्वत पदी प्रदेश हैं उन्हीं को क्या बोलते हैं? पेडी के पिड, पैडी के पिड, पिड, पैडी नहीं, पिडमोंट। पिडमोंट कहाँ मिलता है? जैसा अपलेशियन में एक पर्वत मिलता है उसको क्या बोलते हैं? पिडमोंट। मैंने कब बोला था कि यहाँ पर ये डिपोजिशनल, इरोजनल तो लिखा है, अपरदन, इरोजन को अपरदन ही तो बोलते हैं। किसमें? अच्छा, उसके अंदर वो लिख गया पहले, उसको चेंज कर लेना फिर वो, ठीक है, हाँ उसको चेंज कर लेना। ये वाला बना, वो क्या क्लासिफिकेशन अलग नहीं कर पाया मैं, वो एक साथ ही लिख दिया, उसको चेंज कर लेना। लेकिन वो इरोजनल में वहां पर नहीं करना है आपको, उसको काट के अलग ही फॉर्मेट बनाना पड़ेगा, इनका अलग स्ट्रक्चर है, क्योंकि वो अगर इरोजन है लेकिन इरोजन वो विंड वाले में नहीं लिख सकते आप उसको, मतलब इस पेडिमेंट को उधर भी नहीं लिख सकते आप। बात समझ में आ गई? अगर आप सोचें कि उस पेडिमेंट को इधर से काट के जो पहला स्ट्रक्चर था इस साइड लिखे तो भी गलत हो जाएगा वो। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि वो विंड से नहीं बना है, तो वहां से पेडिमेंट को काट देना, इनको तीनों को वहां कॉमन करके अलग कर लेना वहां पे।
जो स्टार्टिंग में जो सिनॉप्सिस बना हुआ है तो वो चेंज नहीं कर पाया, उसको आप तीनों को ऐसे कॉमन करके ब्रैकेट में अलग करके उनके सामने लिखना सैरी सेमी एरिड लैंड फॉर्म्स, अर्ध शुष्क स्थलाकृति, ठीक है, अर्ध शुष्क स्थलाकृति, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो ये पेडिमेंट, पेडमोंट और पेडिमोंट में क्या अंतर है, और प्लाया, ठीक है। तो ये एग्जांपल दिए, प्लाया क्या, नाप्टा प्लाया है न्यूबियन डेजर्ट में, रेक्ट्रेक्ट प्लाया है डेथ सी में, तो ये ज़्यादा जरूरत नहीं है तो इसको छोड़ दो, ऐसे एग्जांपल आपको याद नहीं रखने चाहिए। तो ऐसी प्लाया झीलें बहुत ज़्यादा मिल जाती, मिलेंगी डेजर्ट में, लेकिन सेमी डेजर्ट में। क्लियर हो गया। तो ये यहाँ पर याद रखना कि ये किस प्रकार से इनका फॉर्मेशन हुआ है। देखो यहाँ पर पहले बनती है वाडी, फिर बनता है स्कार्प, स्कार्प के नीचे होता है पेडिमेंट, पेडिमेंट के नीचे बलाडा, बजाडा के नीचे क्या होता है पलाया। ये सीक्वेंस पूरा याद रखना, जिसमें हमने तीन चीजें पढ़ी हैं, पेडिमेंट, बजाडा और पलाया। वाडी सबसे ऊपर का क्षेत्र होता है, उसके बाद जो कटाव होता है उसको स्कार्प बोल देते हैं, फिर पेडिमेंट, फिर बजाडा और फिर सबसे लास्ट में क्या आता है पलाया, ठीक है। आगे बात समझ में। तो ये पर्वत के ढाल के सारे मिलेगा पेडिमेंट, बजाडा और उसके नीचे मिलेगा पलाया। बस क्रम याद रखना कि इनका क्रम क्या, सबसे ऊपर पेडिमेंट है, फिर बजाडा है, फिर पलाया। पलाया क्या है, एक झील है जो किस क्षेत्र में मिलती है, सेमी एरिड में। किसमें पानी भरता है, बालसन में। तो जो बालसन था उसके अंदर पानी भर जाता है, और उसी बालसन के अंदर जो कैल्शियम वगैरह का जो अदर चीज़ों का निक्षेप होता है उसको क्या बोल देते हैं, क्या था नाम उसका, चौट, नौक चौट। नहीं मिली किसकी राजधानी है, मुर्तानिया की राजधानी क्या है, नौक चौट। तो उसी नौक चौट का मतलब, वो चौट का मतलब यही है, ठीक है ना। चलो पेडिमेंट। तो उष्ण तथा अर्ध शुष्क मरुस्थलीय भागों में पर्वत के सामने जल अपरदन के से सामान्य ढाल और नंगे चट्टानी सतह वाले भू आकृति को पेडिमेंट कहते हैं। तो ये उसकी थ्योरी है जो आपने अभी तक समझा। बस चीजें वही हैं कि फ्लूवियल प्रोसेस से बना है, अर्ध शुष्क प्रदेशों में है और कैसा है, अपरदन है, बस इतना याद रख लें। ऐसे ही था बजाडा। बजाडा भी कहाँ मिलता, गर्म और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में पेडमोंट और प्लाया के बीच में जमा होने से उत्पन्न हल्के ढाल वाले पहाड़ी क्षेत्रों को, या क्षेत्र लिख लेना, क्षेत्रों और मैदानों को बजाडा कहा जाता है, ठीक है। जो बड़े बड़े बोल्डर जमा हो जाते हैं। तो पहले क्या मिलेगा, पेडमोंट, पेडमोंट, पेडिमेंट, उसके नीचे क्या मिलेगा, बजाडा। बजाडा के नीचे क्या मिलता है, प्लाया या बालसन। तो उष्ण मरुस्थलीय भागों में चारों ओर से पर्वतों से घिरी द्रोणी को प्लाया कहते हैं, या इसको ये कह सकते हैं द्रोणी को बालसन कहते हैं, और बालसन में जो पानी भर जाता है उसको पलाया कहते हैं। वो डायरेक्ट उसको पलाया ही बोल देते हैं, बालसन बहुत कम किताबों में मिलता है तो डायरेक्ट उसको पलाया ही बोल देते, क्योंकि ये पहाड़ियों के बीच में घिरी रहती है। ठीक है, क्लियर हो गए तीनों चीज़ें। तो ये अर्ध शुष्क प्रदेश की एक अलग हेडिंग बना लेना, तीनों को अलग से। तो विंड के वाले पार्ट में ही आपके दो आ जाते हैं, एक एरिड रीजन और एक सेमी एरिड। तो सेमी एरिड रीजन की टोपोग्राफी थोड़ी अलग है। ठीक है, क्लियर हो गया। तो बजाडा, पेडमोंट और बालसन। हाँ बोलें, वही तो इन्होंने पूछा था अभी दो मिनट पहले। भैया वही तो मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि इस टोपोग्राफी को सामान्यतः अलग कोई नहीं पढ़ाता है। समझ ले पहले मेरी बात को, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। वो गलती मेरे से इतनी हो गई कि मैं वो पहली जो स्लाइड थी उसके फॉर्मेट को चेंज नहीं कर पाया। अब उसका फॉर्मेट दोबारा से मेरे से समझ ले एक बार। देखो जो फॉर्मेट था हमारा वो ये था विंड वाला। विंड में क्या होता है, एक होता है एरिड रीजन और एक होता है सेमी एरिड रीजन। बात समझ में आ गई? विंड में दो पार्ट होते हैं, एक होता है एरिड रीजन और एक क्या आता है सेमी एरिड रीजन। तो इस तरीके से उसको हम डिवाइड कर देते हैं। यहाँ पे इसको ये कह सकते हैं कि पूरे रीजन को एक एरिड रीजन में डिवाइड कर लो और एक क्या हो गया सेमी एरिड। एरिड में जो इफेक्ट है वो किसका होगा, विंड का। तो इसमें मोस्टली किसका इफेक्ट पड़ा जाता है, विंड के इफेक्ट से। विंड से टू टाइप के लैंडफॉर्म बनते हैं, इरोजनल बनेंगे और डिपोजिशनल बनेंगे। जो सेमी एरिड रीजन होता है इसमें किसका प्रभाव रहता है, फ्लूवियल वाटर का। सेमी एरिड में किसका इफेक्ट है, फ्लूवियल वाटर। फ्लूवियल का मतलब नदी नहीं, बहता हुआ पानी जो पहाड़ियों से आ रहा है। इससे भी क्या बनते हैं, दो प्रकार के बन जाते हैं, एक इरोजनल और एक डिपोजिशनल। इरोजन में क्या बना था आपका, पेडिमेंट बन गया था, और डिपोजिशनल में क्या बन गया था आपका, बजाडा बन गया था, और बजाडा के साथ क्या बन गया था, प्लाया बन गया था। ये सेमी एरिड का अलग क्लासिफिकेशन होता है पूरे का पूरा। और जो एरिड है, एरिड का क्लासिफिकेशन क्या होता है, अलग रहता है। वो आप जो चार्ट शुरू से बना वो मेरे से नहीं ध्यान रहा बनाने का, वो आप उसको दोबारा से एक बना लेना। बाकी की टोपोग्राफी मैंने आपको समझा दी, आगे समझ में अब सारी बातें क्लियर हो गया ना। तो इस तरीके से उसमें अंतर कर सकते हैं। तो यहाँ इरोजनल और डिपोजिशनल अलग हो जाएंगे। तो इरोजनल के जो दो तीन लैंडफॉर्म थे वो लिख लो, डिपोजिशनल में वाले में पेडिमेंट, बजाडा, प्लाया को वहां से काट के इसमें डाल देना। क्लियर हो गया। पेडिमेंट को इरोजनल में डाल देना, बजाडा प्लाया को डिपोजिशन में डाल देना। इस तरीके का आप यहाँ पर सिनॉप्सिस बना लेंगे। क्लियर हो गया अब, ठीक है। सामान्य क्या होता है कि अगर नॉर्मली किताब में पढ़ोगे तो वो विंड के साथ ही पूरा मैटर पढ़ा देते हैं, इसलिए वो सिनॉप्सिस शुरू का था वो थोड़ा गड़बड़ हो गया। ठीक है, क्लियर हो गया इतना। तो इसको एक बार नहीं समझ में आए तो मुझे कल बताना, मैं दोबारा एक बना के दिखा दूंगा आपको। कल जब इसका रिवीजन कराएंगे तो मैं दोबारा से इसका शुरू से बना के आपको दिखा दूंगा। ठीक है।
तो ये हो गई हमारी कौन सी एरिड और सेमी एरिड रीजन की स्थलाकृति। मैं दोबारा से कल पूरा पीपीटी पे बना के आपको दिखा दूंगा, बाकी स्ट्रक्चर वही रहेगा, ठीक है, एरिड रीजन और सेमी एरिड रीजन। अब आता है आपका ग्राउंड वाटर। तो पहला कौन सा था हमारा? फ्लूवियल। दूसरा हो गया हमारा कौन सा? विंड वाला पोर्शन, जिसमें एरिड और सेमी एरिड, और एक पोर्शन आ जाएगा हमारा कौन सा? ग्राउंड वाटर। इससे भी कई स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। तो पहले तो ग्राउंड वाटर होता क्या है? तो भूपृष्ठ के नीचे, मतलब भूमि के नीचे आधारशिला के छिद्र स्थान में उपस्थित जल को क्या बोलते, मतलब सिंपल याद रखेंगे भाषा कि भूमि के नीचे जो जल मौजूद है, लेकिन वो जल किसके ऊपर रखा हुआ, किसी ना किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर है। तो इसका मतलब उस जल के नीचे क्या होंगी, कहीं ना कहीं कड़ी चट्टान है। जैसे ये मान लो कि कोई जगह है, तो यहाँ पर पानी है इस जगह पर, तो इसका मतलब यहाँ पर पानी है तो ये पानी किसी किसी ना किसी चट्टान के ऊपर रखा होगा। कई बार देखा होगा कि जब बोरिंग करते हैं पहले तो पानी मिल जाता, लेकिन बोरिंग को और ज़्यादा गहरी कर देते हो तो फिर पानी नहीं मिलता है। तो इसका मतलब पानी का एक निश्चित जगह है जहाँ पर वो पानी हमें पतली पतली धाराओं के रूप में मिल सकता। उसी को क्या बोल देते हैं? अंडरग्राउंड वाटर, जो एक मजबूत नीचे की आधारशिला के ऊपर चलता रहता। पानी जमीन के अंदर है लेकिन उसके नीचे भी क्या है, एक प्लेट फॉर्म है। क्लियर हो गया। अब ये अंडरग्राउंड तरीके से जमीन के अंदर क्या है, कई वर्क करता है। अब ये जो पूरी की पूरी, जो हम पूरे अंडरग्राउंड वाटर की स्टडी नहीं कर रहे हैं, अंडरग्राउंड वाटर के जो इफेक्ट हैं यहाँ पर वो आपके कास्ट रीजन में मिलते हैं। तो यहाँ पर जो आपका एक टॉपिक आ जाता है उसको कहेंगे कास्ट टोपोग्राफी। क्या बोलेंगे इसको? कास्ट टोपोग्राफी। जैसे एरिड टोपोग्राफी हो गई, सेमी एरिड टोपोग्राफी आ गई, ऐसे ही एक टोपोग्राफी बनती जिसको क्या बोलते हैं, कास्ट स्थलाकृतियां। ये पूरे का पूरी जो स्थलाकृति है, ये पूरे का पूरा जो रीजन है, इसको बोलेंगे कास्ट क्षेत्र या कास्ट रीजन। क्लियर हो गया। अब इसमें जो इफेक्ट होता है और कास्ट टोपोग्राफी उसे कहा जाता है जहां पर सबसे ज्यादा किस चीज की प्रधानता मिलेगी, चूने की और जिप्सम वगैरह की या कैल्शियम वगैरह की प्रधानता सबसे ज्यादा होती है। ऐसी जगहों को क्या बोला जाता है, कास्ट टोपोग्राफी, जो किसके प्रभाव में रहते हैं, भूमिगत जल के प्रभाव में और ऊपर से आने वाले पानी के प्रभाव में रहते हैं। अब इनसे कैसी स्थलाकृतियां बनेगी उसको जरा देखें। इसको मत देखो अभी, मैं दिखा रहा हूं अभी सारी चीजें। तो ग्राउंड वाटर लैंड फॉर्म्स, तुम्हारा टॉपिक क्या हो जाएगा, ग्राउंड वाटर लैंड फॉर्म्स। यहाँ डायरेक्ट इसको कार्स्ट लैंड फॉर्म वो आप लिख सकते हो, कास्ट टोपोग्राफी। तो क्या लिख सकते हो इसको, कास्ट स्थलाकृतियां। आदित्य सिंह खिचड़ी बन गया है, कंफ्यूजन हो गया सभी के साथ ऐसा हुआ है क्या?
एरिड वाला दिक्कत आ गई क्या? अभी सुनो मेरी बात, जित सुन लो मेरी बात, जितने लैंडफॉर्म पढ़ाए वो तो समझ में आ गए, कंफ्यूजन सिर्फ यही आ रही कि पहले मैंने उसको क्यों बोल दिया, वो गलती हो गई कि क्यों बोल दिया। बस वो सिनॉप्सिस को हटा दो, लैंडफॉर्म समझ में आ गए कि नहीं आ गए, लैंडफॉर्म में कौन सा कैसे बना ये समझ में आ गया। जो चार्ट समझ में नहीं आया वो मैं अलग से कल बना के दिखा दूंगा, बात खत्म हो गई। और बाकी नहीं समझ में आया तो कल दोबारा से बता देंगे, ठीक है, नया चार्ट बना के बता देंगे। हाँ, खिचड़ी बन गई है पूरी, कल दोबारा समझा दूंगा, ठीक है। कल जब स्टार्ट करेंगे तो पूरे का पूरा एरिड और सेमी एरिड को अलग करके पूरा उसको दोबारा से बता दूंगा। हालांकि इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपको लैंडफॉर्म समझ में आ गए कि ये, इसलिए मैंने वहाँ बीच में चेंज कर दिया था सेमी एरिड टोपोग्राफी। एरिड में एक एरिड होगा, एक सेमी एरिड होगा, बाकी कल कर लेंगे चर्चा, छोड़ दोबारा बता देंगे। तो क्या हो गई अपरदनात्मक स्थलाकृतियाँ, और इसके अंदर दूसरा क्या आ जाएंगी, इरोजनल स्थलाकृतियाँ। तो यहाँ पर मैं बार बार कह रहा हूँ कि अभी तो लैंडफॉर्म एक पड़ा है, जैसे जैसे पढ़ते जाओगे लैंडफॉर्म की संख्या बढ़ती जाएगी। हाँ कल समझा दूंगा, ठीक है, कल एक बार दोबारा से करवा दूंगा, दिक्कत आ जाएगी। हाँ लेकिन ये अलग पार्ट स्टार्ट हो गया अब अब ये ना मत सोचना कि इसको उसके साथ लिंक कैसे करें। फ्लूवियल वाला पार्ट अलग था, विंड वाला पार्ट अलग है, ग्राउंड वाला पार्ट अलग है, सबकी टोपोग्राफियां अलग अलग है। इसमें भी दो प्रकार की मिलेंगी, एक अपरदनात्मक और एक निक्षेपणात्मक। तो अपरदन के अंदर इतनी स्थलाकृतियां मिलेंगी आपको, जिनके नाम क्या हैं, लैपीज, केव, सिंकॉल, डोलाइन, युवाला, पोल्ची। और डिपोजिशन में जाएंगे तो स्टैलेक्टाइट और स्टैलेकमाइट, स्टैलेक्टाइट, स्टैलेगमाइट। ये लास्ट ईयर थ्री मार्कर में कुछ आया था इसके बारे में, दोनों में से कोई एक पूछा गया था, टाइट आया था कि माइट आया था, आया था जरूर। क्या पहले भी आ चुका है, तो आता रहता कुछ ना कुछ, तो सिलेबस है कहीं ना कहीं से आएगा। अब ये नहीं कि हर साल वही आए तो नया कुछ आएगा, जो पिछले साल आया स्वाभाविक है वो अगले साल फिर नहीं पूछेगा, थोड़ा बहुत अलग पूछेगा। तो आपको ये ध्यान रखना कि जो पिछले साल आया उसको कम पढ़ो, नया कुछ ज़्यादा पढ़ो, मतलब उसी से जुड़ता हुआ कुछ नया सोचो। इस बार जैसे उसने ग्लेशियल की टोपोग्राफी पढ़ ली तो अगले साल स्वाभाविक है ग्लेशियल की टोपोग्राफी नहीं पूछेगा, तो आपको दूसरी टोपोग्राफी पर मेहनत करके रखो कि ग्लेशियल वाली इस साल पूछी तो हो सकता अगले साल दूसरी टोपोग्राफी पूछे। और अब हम ग्लेशियर के पीछे हाथ धो के थोड़ी पढ़ेंगे कि नहीं ग्लेशियल वाली पढ़नी है, वो उसने पूछी थी, तो हर साल रिपीट थोड़ी करेगा कोई। हाँ आठ दस साल बाद रिपीट होते हैं, तो पाँच सात साल आठ साल होते तब जाके क्वेश्चन रिपीट होने, या इधर की पीसीएस के उधर पीसीएस में ऐसे करके एक्सचेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो क्लियर हो गए। तो यहाँ क्या मिलने वाला है, लैपिज, केव, सिंकॉल, डोलाइन, युवाला, पोलजे, यहाँ पर स्टैलेक्टाइट और यहाँ पर है स्टैलेकमाइट। क्लियर हुआ?
देखो जल्दी इनको, फिर समझते हैं क्या है। ठीक है, चलो, ये है आपका पूरे का पूरा कास्ट टोपोग्राफी का नमूना। तो इस पूरी टोपोग्राफी को समझो पहले क्या है। ये जितना भी ये दीवार टाइप की दिखाई दे रही है, ये आपका एक स्थल है और उस स्थल के नीचे ये क्या है, एक गुफा बनी हुई है, पानी की एक गुफा बनी है। ये गुफा पहले नहीं होगी, इसके अंदर छोटी छोटी दल धाराओं ने क्या कर दिया, एक बड़ी गुफा बना दी। मतलब आप इसके ऊपर जाके खड़े हो जाएं और आपको पता ही नहीं है कि आपके नीचे जमीन नहीं है। तो आप जमीन के ऊपर खड़े हैं लेकिन उस जमीन के नीचे जमीन नहीं है, तो कभी भी ये जमीन नीचे ढह सकती है। तो इसमें दो तरीके की चीजें होती हैं। तो दो वर्क एक साथ होते हैं। एक क्या होता है, ऊपर का वर्क चलता रहता है इसमें, इस, इस पूरे क्षेत्र को क्या बोलेंगे, कास्ट टोपोग्राफी। तो इस कास्ट टोपोग्राफी में एक तो ऊपर वाले सरफेस पर इफेक्ट होता है, एक इसके अंदर घाटी के अंदर कुछ इफेक्ट होता है। तो दो प्रकार के वर्क होंगे, एक इरोजनल और एक डिपोजिशनल, लेकिन दोनों जगह होंगे, ऊपर भी होंगे और नीचे भी बनेंगे। अब ऊपर वाले पहले समझते हैं, फिर नीचे वाले। ऊपर में ज़्यादा से ज़्यादा जो बनते हैं वो कैसे रहते हैं, इरोजनल। ऊपर जितनी भी टोपोग्राफी बनती है वो ज़्यादातर क्या होती हैं, इरोजनल टोपोग्राफी होती है, अपरदन। कैसे बनेंगे ये देखें, सारे नहीं पढ़ने, इसमें से मेन मेन चीज़ें पढ़ लें। तो इसमें क्या होता है कि जैसे ये कोई प्लेन एरिया था तो यहाँ से अपरदन स्टार्ट हुआ, ये वाले एरिया का क्या हुआ, यहाँ पर अपरदन स्टार्ट हुआ। कैसे अपरदन स्टार्ट हुआ, क्योंकि ये क्या है, चूना पत्थर का क्षेत्र होगा, तो चूने पत्थर में ऊपर से दो चार पानी की बूंदें गिरेंगी तो वो उतनी जगह क्या हो जाएगी, घुलने लग जाएगी। जब ये चीज़ें घुलने स्टार्ट होंगी तो इनको अभी छोड़ देना, ये वाला कुछ भी नहीं पढ़ना अभी, हाँ इसको तो देखना पड़ेगा, ये लैपिस तो इंपॉर्टेंट है। तो उसमें देखो मैंने कौन कौन सी स्थलाकृतियां बताई। एक मैंने लिखाया होगा लैपिस, एक होगा सिंक हॉल, डोलाइन, युवाला और पोलजे। तो जो जो लिखा ही उन्हीं को समझ लेते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, जब इन दोनों साइड से इस तरीके से इरोजन स्टार्ट होगा तो ये वाला एरिया इरोज्ड होके और नीचे चला जाएगा और इधर वाला भी और नीचे चला जाएगा, बीच में एक दांत टाइप का निकल आएगा। ये एक स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ। जब इस पूरे स्ट्रक्चर को इस कमरे में फैला दोगे तो ऐसे कई दांत क्या हो जाएंगे, पूरे स्थल में बन जाएंगे, जिनके ऊपर आप पैर रखकर चल भी नहीं सकते। क्लियर हो गया, इतना बेकार लैंड हो जाता है। तो इसमें ये जो स्टार्ट हुआ था तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये इस टाइप का स्ट्रक्चर बन चुका है। तो ये जो दांत टाइप का बना हुआ है, इसी दांत को क्या बोलते हैं, लैपीज। बात समझ में आ गया। तो ये एक नहीं होता, ये बल्क में पाए जाते हैं। यहाँ तो हम सिर्फ एक नमूना दिखा रहे हैं, अभी फोटो दिखाऊंगा इनकी। तो ये किसमें पाया जाएगा, बल्क में। लेकिन अगर इस दांत को तोड़ दिया जाए, अगर दांत को बीच में तोड़ दें तो ये एक बड़ा गड्ढा बन जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये एक बड़ा गड्ढा बन गया, यहाँ से ये दांत टूट गया, तो इसको बोल देते हैं स्वेलो हॉल, या इसी को आप जो मैंने लिखाया था सिंक हॉल।
तो इसको क्या बोल सकते हैं? सिंक हॉल मतलब जमीन में एक बहुत बड़ा क्या हो जाता है, गड्ढा टाइप का। जैसे रोड पर भी देखा होगा कई बार जमीन नीचे धंस जाती है, बड़े बड़े गड्ढे बन जाते हैं। तो वो क्यों धंस जाती है? उसके नीचे क्या होगा, कहीं ना कहीं इस प्रकार की मिट्टी रही होगी जो धीरे धीरे अंदर के अंदर क्या होती गई, घुलती गई और नीचे से सरक गई, फिर ऊपर की रोड पूरी की पूरी नीचे बैठ जाती है। तो उसको क्या बोलेंगे हम? सिंक हॉल। तो सिंक हॉल क्या है? इसको बोलते हैं घोल रंध्र। हिंदी में क्या बोलते हैं? घोल मतलब घुलनशील रंध्र। रंध्र का मतलब होता है छेद, तो छिद्र, तो घुलने वाले छिद्र। तो ऐसी चूना पत्थर वाली चट्टानों के ऊपर ऊपर क्या मिलते हैं, छोटे छोटे हमें हॉल मिल जाते हैं जो किससे बने हुए, चूने के घुलने के कारण बन जाते हैं, उनको बोलेंगे घोल रंध्र। लेकिन कई बार क्या होता है कि ये जो घोल रंध्र हैं, यहाँ से सीधा इस पर आ जाओ, भी बाद में देखेंगे उसको। घोल रंध्र का माना जाता है कि साइज थोड़ा बड़ा हो जाता है, यहाँ ज़्यादा बड़ा तो नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसको क्या बोला जाता है फिर, डोलाइन। तो सिंक हॉल का बड़ा साइज क्या कहलाता है, डोलाइन। जब एक छेद बना तो वो धीरे धीरे क्या होता गया, छेद बड़ा होता चला, उसको क्या बोल देंगे, डोलाइन। और डोलाइन का साइज अगर और बड़ा हो जाता है, यहां पर देखेंगे इतनी जगह ढह गई, तो इसको क्या बोला जाएगा, यू वाला। तो सिंक हॉल से बड़े होते हैं डोलाइन, डोलाइन से बड़ा होता है यू वाला। लेकिन अब इस जगह पर क्या हुआ, तो ये जमीन यहां पर थी पहले, याद रखना, ये वाला लैंड इस लैंड के साथ जुड़ा हुआ था, यहां तक था पूरा, लेकिन ये हॉल इतना बड़ा होता गया कि पूरी जमीन ही नीचे धसक गई। इसको क्या बोलते हैं, पोलचे। आई थोड़ी बहुत समझ में? जैसे मान लो कि आपको इस कमरे से बाहर निकलना हो और गेट वगैरह पूरी तरीके से लॉक हो गए हो इमरजेंसी में, तो आपको कोई ऑप्शन नहीं। ऐसी कई बार केस हो जाता है कि आपको बाहर निकलना है और आपके पास एक रॉड पड़ी हुई है और दीवार में आपको एक छोटा सा हॉल दिखाई दे रहा है, वो है सिंक हॉल। क्या उस हॉल में से निकल जाओगे? नहीं निकल पाओगे। तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो हॉल बड़ा करना पड़ेगा। तो वो रॉड लेंगे और उस हॉल छेद में क्या करेंगे, साइडों से धीरे धीरे मारना स्टार्ट कर देंगे। जैसे आप उसको मारते जाओगे वो छेद क्या होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा। उस बड़े को क्या बोलेंगे, डोलाइन। फिर कुछ पतले पतले तो निकल गए, मेरे जैसे रह जाएंगे वहां पर। तो अब उसको और बड़ा करना पड़ेगा। जब और बड़ा करोगे तो उस और बड़ा करने से क्या बन जाएगा, यू वाला बन जाएगा। लेकिन फिर आप जैसे छोटे से कमरे की बात करो, पूरी बिल्डिंग की नहीं, तो जब आपने और बड़ा कर दिया तो पता लगा जब तक आप निकले पूरी की पूरी छत ही नीचे गिर गई। तो उसको क्या बोला जाएगा, तो जब पूरी छत गिर जाती है उसको बोल देते हैं पोलचे। तो ये पूरी स्थलाकृतियाँ आपकी कहाँ बनती हैं, ऊपर बन जाती हैं। एक आती है कास्ट विंडो, क्योंकि पूरी टोपोग्राफी का नाम क्या है, कास्ट। और विंडो का मतलब क्या होता है, खिड़की तो हिंदी होती है, मतलब पूछा मैंने, हिंदी थोड़ी पूछी। विंडो किसे कहते हैं?
जिसके आर पार देख पाए। विंडो का मतलब होता है जिसके हम आर पार देख पाए। अगर उसके हम आर पार नहीं देख रहे हैं तो फिर वो विंडो नहीं कहलाएगी, क्योंकि हमें उसके आर पार दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए विंडो नाम रखा जाता है। तो कई बार क्या होता है कि ये जो सिंक हॉल हैं वो इतने ज़्यादा गहरे हो जाते हैं, वो नीचे की घाटी तक पहुंच जाते हैं। फिर नीचे क्या चलता होगा, इसमें पानी चल रहा होगा। आप यहाँ से झांक के लटक के उल्टे यहाँ पर देखेंगे तो आपको नीचे से चलता हुआ पानी आर पार दिख जाएगा। तो क्या बोल देते हैं, विंडो। विंडो का मतलब होता है किसी चीज़ को आर पार देखना। बात समझ में आ गई? तो ये सारी स्थलाकृतियां कहाँ पर बनी, ऊपर। इनको क्या बोलेंगे, इरोजनल टोपोग्राफी। अगर मान लो आपको कास्ट टोपोग्राफी पर एक साथ आ जाए लिखने को, अंडरग्राउंड वाटर की टोपोग्राफी ना पूछे, आपसे डायरेक्ट पूछ ले कास्ट टोपोग्राफी, तो पहले तो कास्ट टोपोग्राफी को एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि ये किस क्षेत्र को बोलते हैं, जहां पर क्या मिलेगा, लाइमस्टोन वगैरह, चूना वगैरह, कैल्शियम वगैरह या जिप्सम वगैरह मिलता है, उस क्षेत्र को क्या बोलते हैं, कास्ट टोपोग्राफी बोलते हैं। तो इस कास्ट टोपोग्राफी में दो प्रकार की स्थलाकृतियां देखने को मिलती हैं। तो कास्ट टोपोग्राफी के सरफेस पर क्या मिलती हैं, इरोजनल टोपोग्राफी मिलती है, और उसके नीचे क्या मिलती हैं, डिपोजिशनल स्थलाकृतियां मिलती हैं। अब क्या होगा कि जब ये इसके नीचे, तो पहले ये इतना बड़ा नहीं होगा, ये भी, ये इसको क्या बोलते हैं, केव। ये क्या बन गई आपकी केव, या उसको बोल देते हैं कास्ट वैली, गुफा बन गई, क्या बोल देंगे इसको, कास्ट वैली। तो ऊपर टोपोग्राफी बनी और उसके नीचे के क्या बन गई, पूरी की पूरी एक कास्ट वैली का फॉर्मेशन हो जाता है। ये वैली कैसे बनी होगी, तो वैली भी इसी प्रकार से बनी होगी, जब यहाँ से कोई नदी आ रही होगी तो नदी यहाँ से जमीन के अंदर चली जाती होती हैं। ऐसी कई नदियाँ जहाँ पर क्या होता है कि वो जाती तो हैं, वो उनका मुहाना मालूम नहीं पड़ता कि आखिर वो नदी कहाँ चली गई। तो वो नदी क्या करती, वही जो सिंक हॉल वगैरह बने होते हैं उसी सिंक हॉल में पानी चला जाता है और पानी ज़मीन के अंदर अंदर प्रवाहित होने लगता है। आगे जाके कहीं पर भी निकले वो बाद की चीज़ें। तो कुल मिला के वो पानी जब ज़मीन के अंदर जाएगा और पूरी स्थलाकृति कैसी चूने पत्थर की है, तो वो अंदर जाके क्या करता है, चूने पत्थर को गोल कर एक बहुत बड़ी गुफा टाइप की बना देता है, उसको क्या बोलते हैं, कास्ट। तो लेकिन ये कास्ट जो वैली बनी है ये इरोजन से बनी हुई है, याद रखना। इसका फॉर्मेशन किससे हुआ होगा, इरोजन से। अब इसी के अंदर क्या होता है, अब इसके अंदर समझें, जैसे मान लो कि आप इस कमरे के अंदर हैं, ये पूरी की पूरी आप मान लो किसके अंदर बैठे हुए हैं, कास्ट टोपोग्राफी में किसके अंदर हैं, कास्ट वैली के अंदर बैठे हुए हैं। अब इसके ऊपर क्या बने हुए हैं, सिंक हॉल वगैरह सारी चीजें बनी हुई हैं, पूरा कैसा ये चूना पत्थर है, ठीक है। तो ऊपर से क्या होगा कि जब पानी गिरेगा और रिस्कर नीचे आएगा, और आप ही रहा प्रैक्टिकल में दिख रहा होगा ना, दिख रहा है ना प्रैक्टिकल में, इंदौर में खास तौर पर ये परेशानी है, घरों की छतों से पानी बहुत आता है।
तो वो जो पानी, क्योंकि ज़्यादा बरसता है तो वो कहीं ना कहीं अंदर जाएगा, कितना भी अच्छा करा लो वो आएगा ही आएगा। तो वो जो बूंद बूंद पानी गिरेगा, अब उसमें प्रॉब्लम क्या है कि वो पानी अकेला नहीं आ रहा है, उस पानी के अंदर चूना भी घुल कर आएगा। जब पानी के साथ पानी की बूंद एकदम तो नीचे नहीं गिरती, पानी की बूंद आप देखा होगा कितने समय तक वो, ठीक है, एक मिनट दो मिनट तक वो दीवार से चिपकी रहती है ऊपर छत से, फिर उसके बाद क्या होती है, वो नीचे गिर जाती है। लेकिन अब वो क्या होता है कि वो बूंद गिरने से पहले वो बूंद में क्या होता है, वाष्पीकरण हो जाता है। लेकिन वो तो वाष्पीकृत होकर चली गई, लेकिन जो चूना घुल के आया था वो कहाँ जाएगा, जो कैल्शियम आया था वो कहाँ जाएगा, वो उसी छत से जम जाएगा। जैसे देखा होगा सीलन आ जाती है, वो एकदम फूल से जाती है, तो पानी तो खुद उड़ जाता है बेचारा, वो चूने को फुला के चला जाता है, क्योंकि जितना भी कलर कहते हैं इसमें क्या रहता है, चूना रहता है, तो वो चूना पूरा फूल जाता है। तो इस प्रकार से एक एक बूंद क्या होता है, ऊपर से नीचे जमना स्टार्ट हो जाती है। और कई बूंदें होती हैं वो जल्दी नीचे गिर जाती हैं, तो वो चूने को लेकर नीचे गिरती है, तो जहां गिरेगी वहां पर जमना स्टार्ट हो जाएगी, फिर वो नीचे से जमाव ऊपर की तरफ स्टार्ट हो जाता है। तो इस प्रकार के दो प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। तो कुछ स्थलाकृतियां यहां से पानी जो रिसकर नीचे आया था इस प्रकार से उनका जमाव हो जाता है। कुछ स्थलाकृतियां ऊपर से गिरती हैं यहां पर और फिर नीचे जाके जमना स्टार्ट हो जाती है, तो उनमें इस प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। तो यही दो स्थलाकृति हैं जिनको आपको याद रखना है। तो एक को कहा जाता है स्टैलेक्टाइट और इसको क्या बोला जाता है, स्टैलेगमाइट। थोड़ा सा अंतर है, याद रखना। तो जो नीचे ऊपर से जमाव होगा, छत में ऊपर से जो जमाव होगा, ठीक है ना, उस क्रास्ट वैली की छत से जब चूने का जमाव नीचे की तरफ होता है तो उसको क्या बोलते हैं, स्टैलेक्टाइट। और जब वही जमाव नीचे से ऊपर की ओर होने लगता, मतलब बॉटम से ऊपर की ओर होता है, उसको क्या बोलते हैं, स्टैलेगमाइट। और कंफ्यूजन से बचने का सिंपल तरीका, अगर ये मान लो छत है तो इससे इस प्रकार की आकृति बनेगी और इसमें एक डंडा अगर आप बना दोगे तो एक अंग्रेजी का शब्द बन जाएगा। जैसे मान लो पहले एक शब्द बना लीजिए, कौन सा शब्द है, टी। टी मतलब टाइट। अब इससे जमा, यहां से एक एक बूंद जमा हुई होगी, फिर बूंद चौड़ी होती चली जाएगी, ये बन गई आपकी स्थलाकृति। तो टी से हमेशा आपको याद रहेगा कि टी ऊपर से नीचे बनेगा, उल्टा टी नहीं बनाना है। तो टी कहाँ बनेगा, ऊपर से नीचे की तरफ का स्ट्रक्चर बनेगा। तो ये हो जाएगा हमेशा टाइट। फिर भी लगे कि नहीं हमें नहीं दिक्कत आ रही है तो आप नीचे से जमा दो। ये बना दिया आपने स्टैलेगमाइट, और दो बना दो एक साथ, बन गया माइट। एम बन गया कि नहीं बना? ये स्ट्रक्चर किसका बना, दो एम बनाओ, एक एम बनाओ, और उस एम से दो आपके क्या बन जाएंगे, स्टैलेगमाइट बन जाएंगे।
तो सिर्फ कंफ्यूजन से बचने के लिए टाइट, क्योंकि दोनों लगभग सेम है, स्टैलेक्टाइट स्टैलेग्माइट, तो टाइट और माइट को क्लियर करना है। तो ऊपर से बना टाइट और एम से बना तो mite, M for mite T for tite, याद हो जाएगा। बस ये दो इस तरह करती है। कई बार ये क्या होता है, ऊपर से नीचे मिलने वाला आपस में जुड़ जाता है, उसको क्या बोल देते हैं, स्तंभ या पिलर बोल देते हैं। वो सिंपल स्ट्रक्चर होता है। तो दो मेन याद रखना, स्टैलेक्टाइट और स्टैलेग्माइट क्या है, इरोजन से बना के डिपोजिशन से, डिपॉजिट से बना। ठीक है, तो अब इनको थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो पहला था आपके पास लेपीज, ये है जो मैंने एक दांत दिखाया था, यहाँ देख सकते हो हजारों दांत हैं। इस स्थलाकृति को क्या बोलते हैं, लैपीज। बिल्कुल उबड़ खाबड़ स्थलाकृति किसी भी यूज में नहीं आती। अगर आप इसमें चले भी जाएंगे तो इसके ऊपर चलना मुश्किल हो जाएगा, जहां पैर फंस गया वहीं टूट जाएगा। ठीक है, देखो विघटन के परिणाम स्वरूप ऊपरी सतह पर सतह बहुत विषम हो जाती है, जिससे लेपिया या लेपीज कर लेना, लेपीज कहा जाता है। तो विषम का मतलब क्या होता है, अगर समान है तो वो सम है, और अगर पूरी तरीके से उबड़ खाबड़ हो गई कि आपका चलना भी मुश्किल हो गया तो उसको क्या कहेंगे, विषम। कहते हैं ना विषम परिस्थितियां, बहुत कठिन परिस्थितियां। तो ये इस प्रकार की कठिन जगह बन जाती है जिसका यूज करना मुश्किल हो जाता है, उसको क्या बोलते हैं, लैपीज। कहाँ बनेगा ये, कास्ट टोपोग्राफी में, अपर वाले रीजन में, और किससे बनेगा, इरोजन से। ऐसी एक पार्ट होता है जिसको क्या बोलते हैं, सिंक हॉल। सिंक हॉल क्या होता है, तो इसी टोपोग्राफी में जब ऊपर का क्षेत्र घुलने लगता है तो एक गड्ढा टाइप का बन जाता है। उसी में क्या लिखा, पानी चूना पत्थर के जोड़ों में प्रवेश करता है और घुले हुए तत्वों को अपने साथ घोलता है, जिससे कई छिद्र विकसित हो जाते हैं। इन्हीं छिद्रों को क्या बोलते हैं, सिंक हॉल। तो वो पानी को घोल घोल के क्या करता है, चूने को अपने साथ ले जाता है और बड़े बड़े वहां पर सिंक बन जाते हैं, जिनको बोलते हैं सिंक हॉल। ठीक है, तो ये दो समझ में आ गया। एक हो गया हमारा लेपीज और दूसरा हो गया सिंक हॉल, इस टाइप के ये हमारे शहरों के सिंक हॉल हैं। ठीक है, तो ये ऐसा, तो इसमें भी कुछ ऐसी घटना हुई होगी, बेचारे कई बार गाड़ियों की गाड़ी नीचे चली जाती, लेकिन ये नॉर्मल स्ट्रक्चर है, ऐसा हो जाता है, तो वैसे इमेज दिखाने के लिए डाल दिया, लेकिन ये बनेगा कहाँ पर, कास्ट टोपोग्राफी में बनेगा। ठीक है, लिख लो जल्दी फटाफट इसको।
ठीक है, चलो बढ़े आगे। इसके बाद आपको तीन स्थलाकृति मिलती है, डोलाइन, युवाला और पोलजे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो ये है डोलाइन, छोटा सा स्ट्रक्चर। और डोलाइन से क्या बन जाते हैं, जब ये बड़ा होता चला जाता, कई डोलाइन मिलकर क्या बना देते हैं, युवाला। जैसे हमें किसी चीज़ को, जैसे छत को गिराना हो छेद करके, तो एक ही जगह पर तोड़ दें तो कई छोटे छोटे छिद्र बना दो, तो वो, वो कई छोटे छोटे बनाते जाओगे तो वो सारे एक साथ मिल जाएंगे। तो जब कई छोटे छोटे सिंक हॉल बनते हैं तो सिंक हॉल मिलके आपस में क्या होते हैं, उनके जो बीच के कट हैं वो मिल जाते हैं और पूरे का पूरा क्षेत्र नीचे धंस जाता है, उसको क्या बोल देते हैं, युवाला। और युवाला का भी बड़ा रूप क्या कहलाता है, पोलजे। सिंक हॉल से भी नदी इंटर कर सकती है, पोलजे से भी कर सकती है और युवाला से भी। तो जब विलयन रंध्र मतलब सिंक हॉल आकार में बड़े होते हैं तो उनको क्या बोलते हैं, डोलाइन। और युवाला क्या होते हैं, जब डोलाइन आकार में बड़ा हो जाता तो उसको क्या बोलते हैं, युवाला। और जब युवाला का आकार और बड़ा हो जाता तो उसको क्या बोल देते हैं, पोलजे। ठीक है, एक शब्द पढ़ा होगा टेरारोसा, सुना है कभी? टेरारोसा क्या होता है? टेरारोसा एक प्रकार की मिट्टी होती है। तो टेरारोसा मिट्टी क्या होती है, जब ये पोलजे पूरे का पूरा नीचे निक्षेपित हो जाता है, जिस जगह पर ये मिट्टी पूरी ढह के गिरती है वो मिट्टी, और कहाँ गिरेगी, उधर से क्या आ रहा है, जो वैली बनी हुई थी, स्ट्रक्चर शुरू में देखा होगा अगर याद आ रहा हो तो, वैली का जब पानी आ रहा था उसने भी तो अपरदित करके मिट्टी को आगे कहीं ना कहीं डाला होगा, और उधर से उस वैली की मिट्टी आ जाती है, ऊपर से पोलजे की मिट्टी आ जाती है, तो उस मिट्टी वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है, उसी मिट्टी को क्या बोलते हैं, टेरा रोसा। मिट्टी है एक प्रकार की टेरारोसा। तो क्लियर हो गया, डोलाइन का बड़ा आकार युवाला, युवाले से बनेगा पोलजे। पहले सिंक हॉल होगा, डोलाइन, डोलाइन से युवाला, युवाला से क्या बन जाएगा, पोलजे। ठीक है, तो ये तीन प्रकार की स्थलाकृतियां आपकी होगी। हाँ बोले, हाँ तो बिल्कुल ऐसे सिंक हॉल को आप सिंक हॉल लिख सकते हैं। कभी भी कोई अंग्रेजी का टर्म है आप उसकी डायरेक्ट देवनागरी यूज, लेकिन अंग्रेजी में लिखकर नहीं आना। अगर आप हिंदी मीडियम लिखते हैं तो आप किसी भी शब्द को अंग्रेजी में वहाँ पर यूज नहीं करें, मतलब ए बी सी डी का वहाँ यूज नहीं करेंगे आप, उस अंग्रेजी शब्द की देवनागरी वहाँ पर, जैसे डोलाइन है तो डोलाइन को देवनागरी में आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पर आपको लग रहा है कि मैं हिंदी में सही नहीं लिख पाया, हिंदी लिख के ब्रैकेट में चाहो तो अंग्रेजी का बाई चांस यूज कर सकते हो, नहीं तो देवनागरी में समझ में आ जाता है। इतना टाइम कहाँ रहता है कि हम दो दो बार लिख लें। एक शब्द आता है इसके अंदर ब्लाइंड वैली, ये कोई इरोजन डिपॉजिट से नहीं जुड़ा हुआ है, एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, ठीक है ना। ब्लाइंड वैली, अंधी घाटी।
तो एक होती है कास्ट वैली, तीन तरीके की वैली बनती है यहाँ पर। एक को कहते हैं, तो जो नीचे बनेगी उसको क्या बोलेंगे? कास्ट वैली। और एक यहाँ से पूरा नहीं दिखाया गया चित्र में, यहाँ से मान लो ये नदी का पानी इसे आगे बढ़ता चला जाएगा, इस तरीके से समझो। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि कोई नदी आ रही थी, छोटी मोटी कोई भी नदी हो, इस नदी का जो सामान्य स्ट्रक्चर था वो ये था कि ये नदी इस तरीके से प्रवाहित होती इस सरफेस पर, आगे कहीं पर भी जा सकती। तो ये इसका नदी का क्या था, एक सामान्य रास्ता था, और इसमें पीछे से कहीं आ रहा था वो अंदर से पानी जाता था, और उसने काट कर क्या कर दिया, अंदर एक बहुत बड़ी वैली का निर्माण कर दिया। तो इसको क्या बोला जाएगा, कास्ट वैली। तो इसका फॉर्मेशन तो नॉर्मली इरोजन से ही हुआ है। अब इसी में क्या होता है कि जब ये नदी आती है तो किसी सिंक हॉल से, सिंक हॉल से नदी अंदर एंटर कर जाती है, गायब हो जाती है। सिंक हॉल से नदी इंटर करके इसी कास्ट वैली में प्रवाहित होती है, और आगे की जो नदी की घाटी ये पूरी तरीके से क्या है, ड्राई हो जाती है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, ड्राई वैली। ये वैली कैसी हो जाएगी, पूरी की पूरी ड्राई। तो ब्लाइंड वैली किसको बोलेंगे? क्या ये नीचे वाली वैली ब्लाइंड वैली है? वो कास्ट वैली है, और इससे आगे जो नदी सूख गई उसको क्या बोलेंगे, ड्राई वैली। तो ब्लाइंड वैली किसे बोलते हैं? जिस जगह से पानी नीचे गया उसके पीछे वाली वैली को क्या बोलते हैं, ब्लाइंड वैली। बात जिस जगह से नदी गायब हुई है उस जगह से लेकर पीछे वाली जो जगह है उसको क्या बोला जाएगा, ब्लाइंड वैली। और उस गायब वाली जगह से आगे वाले को क्या बोलेंगे, ड्राई वैली। और नीचे वाली को क्या बोलेंगे, कास्ट वैली। तो जिस जगह, जैसे आप कई बार जाते हैं तो रोड पर चलते जाते हैं तो कई बार क्या होता है, पैर किसी चीज़ से टकरा जाता है, क्या बोलते हैं उस घटना को? हमारे में तो बोलते हैं ठेडा लग गया, जैसे होता है ना पैर टकरा जाता किसी चीज़ से, ठोकर लगना, हाँ ठोकर, सीधा सीधा वो याद नहीं आता कई बार। वही चीज़ है मेंस में लिखते समय कई बार शब्द ही याद नहीं आते, अब ठोकर याद नहीं आ रहा है, सामान्य शब्द सभी भाषा में यूज कर लेते हैं। तो जब आप मान लो किसी साथी के साथ जा रहे हैं और उसको ठोकर लगी, आपको नहीं लगी तो आप उसको क्या बोलोगे, अंधा हो गया, सही नहीं चल सकता। कि ऐसा बोलोगे कि वो घर पर चला गया, उसको फिर जाके बोलोगे अंधा हो गया, तो बाद में थोड़ी बोला जाएगा, जहां पर गिरे थे वहीं पर आप उसको अंधा बोलोगे। उसी प्रकार वैली ऐसा नहीं कि आगे वाली को, कई लोग ये बोल देते कि आगे जो वैली बनेगी उसको ब्लाइंड वैली बोलेंगे, क्योंकि देखने में ये सही लग रहा है कि उसके आगे की वैली ब्लाइंड हो गई, मतलब गायब हो गई, लेकिन रियल में वो ब्लाइंड नहीं। ब्लाइंड कहाँ से होगा, जहां पर ठोकर लगी है उसी जगह पर आपको टोकना है कि ये ब्लाइंड वैली हो गई। तो यहाँ पर नदी गायब हुई, यहीं से उसको हम क्या नाम दे देंगे, ब्लाइंड वैली। तो पीछे की घटना ब्लाइंड कहलाती है, आगे की घटना ब्लाइंड नहीं कहलाती, ठीक है। और नीचे वाली क्या कहलाएगी, तो तीन वैली यहाँ याद रखेंगे, ब्लाइंड वैली, ड्राई वैली और कास्ट वैली, ठीक है।
ब्लाइंड वैली की डेफिनेशन क्या हो जाती है? कास्ट क्षेत्र में सती धाराएं निगलने वाले छिद्र, मतलब निगलने वाले छिद्र का मतलब हो गया कि जो पानी को अंदर निगल जाते हैं, के माध्यम से गायब हो जाती हैं। तो सतह की धारा क्या करती है, कई बार गायब हो जाती है। निकलने वाले छिद्र की जगह आप चाहो तो सिंक हॉल का शब्द यूज कर सकते हैं कि सिंक हॉल के माध्यम से वो धाराएं क्या होती हैं, कई बार गायब हो जाती हैं। और घाटी का अगला भाग शुष्क हो जाता है, आगे का भाग क्या हो गया, शुष्क हो गया, जिसे क्या कहा जाता है, शुष्क घाटी कहा जाता है। और जबकि घाटी के पिछले भाग को अंधी घाटी कहा जाता है। समझ में आ गई? तो बैक साइड का जो भाग है वो अंधी घाटी कहलाएगा, आगे वाला जो भाग है वो क्या कहलाएगा, शुष्क घाटी, और नीचे वाली को क्या बोलेंगे, कास्ट घाटी। ठीक है, तो कास्ट वैली तो इरोजन से बनी हुई, इसमें कोई इरोजन डिपोजन नहीं है। एक टर्म है कि इसी टोपोग्राफी के अंदर ब्लाइंड वैली भी मिल जाती है। ठीक है, लिख लो जल्दी फटाफट। और क्या बचा इसमें देख, ये रह गया, ये नहीं बताया ना अभी, जल्दी कर लो फटाफट इसको। स्टैलेक्टाइट, स्टैलेक, हाँ बोले, कास्ट वैली को केवर्न बोलते हैं, वो वैली यूज कर सकते हैं, वो के पूरी की पूरी गुफा होती है, उसी को वैली बोल देते हैं, एक ही चीज़ है वो, अलग अलग नहीं। ठीक है, उसी को के बोल देते हैं। क्लियर हो गया? चलो, तो ये हो गया ब्लाइंड वैली का कॉन्सेप्ट। तो तीन तरीके की हो गई, बैक साइड की ब्लाइंड वैली, आगे वाली ड्राई वैली, नीचे वाली कास्ट वैली। देखो जल्दी इसको, तो कल संडे को आना है, पता है, ठीक है, वही नौ बजे के लगभग की टाइमिंग रहेगी, वो शेड्यूल आपको मिल जाएगा जो भी रहा होगा। ठीक है, शाम तक आपको जाने से पहले बता देंगे। और खा पी के आना, चार पाँच घंटे क्लास रहेगी, मिनिमम चार घंटे तो रहेगी। तो फिर कहो आके सर भूख लगने लग गई है ना, तो जुगाड़ करके आना अपना। और ब्रेक तो देंगे, उसको दो टाप में पढ़ाऊंगा, पहले डेढ़ पौने घंटा एक, डेढ़ पौने घंटा एक, है ना, बीच में ब्रेक रहेगा पंद्रह बीस मिनट का, तो आराम से खा पी लेना। चलो हो गया इतना। अब एक आता है केवर्न्स। ये पूरी की पूरी जो अंदर की कास्ट वैली थी, इसी को क्या बोलते हैं, कैवर्न्स या केव। के मतलब होता है गुफा, तो इसी को क्या बोल देते हैं, गुफा। ठीक है, तो चूना पत्थर क्षेत्र में भूजल के क्षरणकारी कार्यों के द्वारा, क्षरण मतलब वही इरोजन के द्वारा निर्मित गुफाएं सबसे महत्वपूर्ण भू स्थलाकृतियां होती है। तो कुल मिला के इसका निर्माण भी किससे हुआ है, इरोजन से हुआ है। इसमें ऊपर से ये ड्रॉप हो रहा है, ऊपर से आप देखोगे काफी ज्यादा ड्रॉप हुआ है, तो उस सारी चीजों को क्या बोला जाएगा, स्टैलेक्टाइट। और जो नीचे से ड्रॉप होके जम रहा है उसको क्या बोलेंगे, स्टैलेक। दो शर्म शब्द होते हैं, एक स्टैलेक्टाइट और एक क्या होता है, स्टैलेकमाइट। तो टी से बनेगा तो टाइट और एम से बनेगा तो नीचे से आपसे कई एम बन जाएंगे, वो माइट बनेंगे, ऊपर से बनेगा तो टाइट बन जाएगा। बस ये इसमें अंतर है टाइट और माइट में। सिंपल डेफिनेशन क्या होती है, जब चूने का जमाव छत से होने लगता है तो वो टाइट कहलाता है, नीचे से होने लगता है तो वो माइट। कई बार ये दोनों आपस में मिल जाते हैं तो उसको क्या बोल देते हैं, पिलर या स्तंभ बोल देते हैं। कई बार यहाँ पर एक दो स्थलाकृति अगर मिल रहा हो तो ये आपस में जब मिल जाएगा पूरे का पूरा किसी भी जगह पर, तो उसको क्या बोल देते हैं, पिलर। तो टाइट और माइट जब मिल जाते हैं तो उसको क्या बोल देते हैं, पिलर। जब टाइट मिल जाए आपस में किससे, माइट से, ठीक है। और इसमें क्या, ये कितनी टोपोग्राफी पढ़ ली हमने, तीन। एक फ्लूवियल, दूसरा एरिड सेमी एरिड, और तीसरा आपका, और दो आपकी और बची हुई हैं अभी, ग्लेशियर और सी, समुद्र की लहरों के द्वारा। वो आपकी एक क्लास और लगेगी जिसमें कंप्लीट हो जाएंगे। तो उसको बोला जाता है सी वाटर की टोपोग्राफी, ठीक है। तो डालो हेडिंग अगला, सी वाटर, तो समुद्री लहरों के द्वारा बनने वाली स्थलाकृतियाँ। डालो हेडिंग, जितना हो जाए कर लो, अभी पंद्रह मिनट और हैं। समुद्री के द्वारा बनने वाली स्थला, विंड वाला मैं कल करा दूंगा अगर कंफ्यूजन है, ठीक है, घबराना मत, नहीं तो सदमे में चले जाओ, तो वो मैं कल दोबारा करा दूंगा। स्थलाकृतियाँ सब आपको समझ में आ गई, सिर्फ उसका एक फॉर्मेट दोबारा से बताना है कि उसको एरिड और सेमी एरिड में कैसे इरोजन और डिपोजिशन को डिवाइड करें। कौन सा, अच्छा वो फिर रह गया, आज लेके ही नहीं आया हूँ मैं उसमें, तो पूरा मैटर लाना पड़ेगा तब हो पाए। करवा दूंगा उसको मैं जाने से पहले, ठीक है। वो दिमाग से निकल जाता, रोज़ ही दिमाग से निकल जाता। देखते हैं कल कंफर्म करवाते हैं उसको। दिमाग से निकल जाता है, रोज़ ही उसको सोचता हूँ घर पे जाके बनाऊंगा, फिर वो दूसरे काम में लग जाते हैं, फिर भूल जाते हैं। स्लाइड क्या एक्चुअली प्रॉब्लम क्या, स्लाइड बनाने में बहुत टाइम जा रहा है। पहले स्लाइड क्या थी, या तो इंग्लिश में या हिंदी में, और उनको फिर हिंदी इंग्लिश को मिक्स करना पड़ रहा है। मिक्स करते हैं तो पूरी स्लाइड दोबारा से चेंज करनी पड़ जाती है। रात को फिर दोबारा आते हैं, घर पे जाते हैं दस ग्यारह बजे रात में फिर आते हैं, फिर कोचिंग में कम से कम एक डेढ़ बज जाता है, काम करके फिर घर पे जाते हैं, तब जाके स्लाइड आपकी अगली क्लास हो पाती है। रात में आए थे लाइट ही नहीं थी, ये डीपी फूक गई थी नीचे वाली, वो पता नहीं रात में बना दी कैसे क्या हुआ, तो चल गया, नहीं तो क्लास में मुश्किल। हम्म, इधर नहीं आई थी, फिर सवेरे ही आई होगी, रात में सही की होगी। क्या स्लाइड बनाने में, मतलब एक क्लास को बनाने में तीन चार घंटे मेरे चले जाते हैं, एक क्लास बनाने में, ठीक है ना। उसमें पिक्चर वगैरह लगाना, सारी चीज़ों को करना, कई बार मैटर ऐड, फर्स्ट टाइम ज़्यादा टाइम लग जाता है, सेकंड टाइम जैसे कल संडे है तो लंबी स्लाइड चाहिए, के लिए रात में अब मुझे कम से कम दो चार घंटे तो लगेंगे।
चलो ये क्लियर हो गया। तो इसमें क्या हो जाएंगे, तो समुद्र का पानी, समुद्री धाराओं, ज्वार की लहरें, समुद्री लहरें सुमानों की मदद से विभिन्न रूपों का निर्माण करता। तो यहाँ पर जो स्थलाकृतियों का निर्माण हो रहा है वो किसके द्वारा, समुद्र की लहरों के द्वारा। तो जब लहरों से निर्माण होगा तो उसमें भी आपके इरोजन और डिपोजिशन दोनों प्रकार की चीजें यहाँ पर आ जाएंगी। तो कौन कौन से इरोजन है, तो ये तो डेफिनेशन हो गया सी वाटर की, सी वाटर लैंडफॉर्म्स। टॉपिक का मतलब केवल सी वाटर नहीं है, टॉपिक का मतलब क्या है, सी वाटर लैंडफॉर्म, तो समुद्री लहरों द्वारा बनने वाली स्थलाकृति। ठीक है, करवा दूंगा टॉपिक, घबराना नहीं, छोड़ के नहीं जाऊंगा, बस रोज मुझे टोकते रहना। अगर कल भी नहीं कराऊं फिर बोलना सर नहीं करवाया, तो एक दिन तो शर्म आएगी मुझे, है ना। तो रोज बोल दिया करो, मतलब ध्यान करा दिया करो। जैसे कल आपने बोला, परसों मुझे बोल, आज फिर ध्यान नहीं रहा, कल फिर बोलो, फिर तो मुझे जाते में ध्यान रहेगा, नहीं पहले ये काम करना, बाकी काम सब बाद में। चलो देखें जरा, इसको लिख लिया। तो इसके अंदर भी कुछ अपरदन है और कुछ क्या है, निक्षेपण है। तो अपरदन के अंदर क्या क्या बनता है, एक को बोलते हैं कोस्टल क्लिफ, तटीय कंदरा। तो एक कौन सी स्थलाकृति मिलेगी, कोस्टल क्लिफ, तटीय कंदरा। ठीक है, कंदरा मतलब। दूसरा इसमें मिलता है कोस्टल केव, तटीय कगार या रंग बोल देते हैं इसको, या कगार याद रख लेना। एक मिल जाता है सी आर्क, जिसको बोलते हैं मेहराब, लेकिन अंग्रेजी बार बार कह रहा हूं, जरूर याद रखना है। और एक होता है स्टैक, स्टैक को स्टैक ही बोलते हैं, ठीक है, उसकी हिंदी अंग्रेजी नहीं मिलती। और एक आपको चला गया, बस इतने ही है, चार ही हैं, बाकी इधर आ जाएंगे। कोस्टल क्लिफ, कोस्टल क्लेव, ये बहुत ज़्यादा नहीं है, हाल हो जाता है। Coastal cliff, coastal cave, sea arch और स्टैक, चार स्थलाकृतियां यहाँ पर मिल जाती हैं। क्या हिंदी चेंज हो गई क्या? देख लेना, हिंदी को चेक कर लेना आप लोग एक बार, अगर गड़बड़ है तो अंग्रेजी तो सही है, हिंदी को देख लेना, हिंदी को एक बार चेक कर लेंगे, नहीं तो कल करा देंगे। फिर इसमें क्या होता है, बनते हैं बीच, बीच मतलब क्या होते हैं, पुलिन। उसके बाद बनते हैं लूप, अंग्रेजी सही उसमें अंग्रेजी कम से कम लिख लेना, बीच, लूप। एक शब्द आएगा हुक, एक शब्द आएगा स्पिट। स्पिट को हिंदी में थूक बोलते हैं, लेकिन वो शब्द यहाँ पर स्पिट यूज किया जाएगा, थूक नहीं यूज करेंगे, ठीक है, भद्दा लगेगा। एक होता है लैगून, ये तो आप जानते ही हैं लैगून के बारे में। एक होता है टम्बोलो और एक होते हैं बैरियर। बैरियर यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है, इस पूरे में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपके बैरियर। यहाँ से हर साल क्वेश्चन आने के चांस बढ़ जाते हैं, तो बैरियर यहाँ पर इंपॉर्टेंट है।
बैरियर, उसमें भी कई टाइप होते हैं, ठीक है। रोधिकाएं बोलते हैं इनको हिंदी में, अपतट रोधिका, कनेक्टिंग रोधिका, लूप रोधिका, कई टाइप होते हैं। क्लियर हुआ इतना? तो इनकी देख लूंगा, अगर हिंदी में गड़बड़ है तो कल मैं इनको करेक्शन कर लूंगा, लेकिन अंग्रेजी में अभी लिख लो। क्लिफ और केव, और यहाँ पर आर्क, मेहराब, stack, beach, loop, hook, spit, lagoon, tombolo, barrier को बोल देते हैं रोधिका। बाकी सारे शब्द आपको अंग्रेजी में या, और ये अंग्रेजी नहीं है, ये ज्योग्राफी की भाषा याद रखना। तो ये मत सोचा करो कि ये अंग्रेजी, ये ज्योग्राफी के टर्म है। स्पिट को स्पिट ही पढ़ा जाएगा, हुक को हुक ही पढ़ा जाएगा, ठीक है। चलो हो गया सभी का। अब इसमें देखें जरा एक एक करके। तो यहाँ पर आपको एक स्थलाकृति दिखाई देगी और एक स्थलाकृति यहाँ पर आपको दिखाई देती है। एक कहलाती है कोस्टल क्लिफ और एक कहलाती है कोस्टल केव, ठीक है। ये मुझे लग भी रहा है कि हिंदी इनकी गड़बड़ है, है ना, तो ये गड़बड़ हुई है। कंदरा ये होगी तो कगार वो होगा, है ना, उल्टा हो गया है वो। बनाते समय वो क्या था, हिंदी इंग्लिश मिक्स किया तो उस समय हो सकता है इधर उधर चला गया हो। तो यहाँ पर क्या होता है कि समुद्र के तट के खड़े इस तरीके से इरोज्ड होके क्या बन जाते हैं, यहाँ पर देखोगे ढहता हुआ दिखाई दे रहा होगा, तो ये ढह ढह के पहले यहाँ तक रहा होगा, तो ढह ढह के ये क्या होता है, खड़ी दीवार की तरह बन जाता है। इसी को क्या बोला जाता है, कगार बोल देते हैं, ठीक है, खड़े कगार। और उसमें क्या होता है, कई बार पानी के अंदर तक क्या होती है, जो तट में जो पहाड़ी रहती है, जैसे ये पहाड़ी इसके अंदर तक लहरों के द्वारा कटाव होके काफ़ी लंबे किलोमीटर तक क्या बन जाती है, बड़ी गुफाएं बन जाती हैं। तो दोनों में कोई ऐसा रटने वाली चीज़ नहीं कि हमें रटना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाएंगे, समुद्र की लहरों द्वारा तटीय क्षेत्रों में। तीखे का मतलब क्या लिखा है इसमें, cliff formed by the erosion in coastal area created by the ocean whose slope stand like wall. तीखे छोड़ देना या डायरेक्ट लेना। तटीय क्षेत्रों में कटाव से बनने वाली चट्टानें जिनकी ढाल दीवार के समान खड़ी होती। ठीक है, किससे बनेगा, समुद्र की लहरों के द्वारा। और ये क्या बन जाती है, समुद्र की लहरों के कटाव से विकसित चट्टानी गुफा, मतलब पहाड़ के नीचे या अंदर चौड़ा खाली स्थान क्या कहलाता, तटीय गुफा कहलाता। और गुफा की कोई डेफिनेशन रखने वाली तो होती नहीं, बस याद रखना कि ये गुफा बनी कैसे थी। ऐसे ही वहाँ कास्ट टोपोग्राफी में भी गुफा बनी थी, उसके गुफा बनने का कारण अलग है। ये तटीय क्षेत्रों में जो गुफा बन रही इसके बनने का कारण अलग है। तो दोनों ही किस कारण से बने हैं, समुद्र की लहरों के द्वारा किए जाने वाले अपरदन से। इस गुफा के अंदर तक आप क्या हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं। ठीक है, चलो।
और क्या था इसमें? कोस्टल क्लिफ हो गया, कोस्टल केव हो गया। अंग्रेजी चेंज कर लेना हिंदी के साथ। और था आपका स्टैक और मेहराब, वो भी सिंपल रहता है, कोई ज़्यादा नहीं है। कहाँ चलेगी ये है। तो ये स्ट्रक्चर जो है ये आपका क्या कहलाता है? मेहराब। ठीक है, मेहराब जैसे घरों में भी बनाए जाते हैं, मंदिर मस्जिद में बनाए जाते हैं। तो ये कैसे बना होगा? ये पहले ऐसा नहीं था, इसके बीच में पूरा पैक था ये। तो समुद्र से इधर से आने वाली लहरों ने, उधर से आने वाली लहरों ने क्या किया, दोनों तरफ से बल लगाया। तो धीरे धीरे उसके मिट्टी की जो चट्टानें थी उनको क्या किया गया, धीरे धीरे अपक्षित किया गया, अपरदित किया गया, और अपरदित करके ये पूरी तरीके से क्या हो गया, आर पार खुल गया। उसी को बोलते हैं मेहराब। कई बार क्या होता है, ये ऊपर का मेहराब ढक ढह जाता है पूरे का पूरा। तो जब ये ढह जाता है तो जैसे मान लो पहले भी यहाँ ऊपर से रहा होगा तो वो केवल इस टाइप का पिलर खड़ा रह जाता है। तो इसी को क्या, इसको बोलते हैं मेहराब, और इसको क्या बोला जाता है, स्टैक। तो मेहराब के ढहने से क्या बन जाते हैं, जैसे इसको ऊपर से तोड़ दोगे, और टूटना स्वाभाविक है क्योंकि नीचे सपोर्ट खत्म हो गई, तो ऊपर से जब ये इसके ऊपर जाओगे या ये टूटने का चांस ज़्यादा है, तो जब ये ढह जाएगा ऑटोमेटिक तो उससे क्या बन जाएगा, स्टैक बन जाएगा। तो स्टैक समुद्र के तटों में या समुद्र के बीच में बने क्या होते हैं, खड़े टीले टाइप के क्या कहलाते हैं, स्टैक कहलाते हैं। तो वही लिखा है, जब विपरीत दिशाओं से, विपरीत मतलब इधर उधर से लहरें चट्टानों की एक सक्रिय दीवार से टकराती हैं तो चट्टान विभेदक क्षरण एक पुल जैसी संरचना छोड़ देता है। विभेदक क्षरण का मतलब यहाँ पर क्या हो गया है, जो अपक्षय हुआ था उस अपक्षय अपरदन से क्या होगा, एक पुल टाइप का बन जाएगा, उसी पुल को क्या बोलेंगे, मेहराब। और जब मेहराब ढह जाएगा तो उसको क्या बोला जाएगा, स्टैक। तो बड़ी सिंपल टर्मिनोलॉजी है, चार स्थलाकृतियाँ यहाँ पर बनती हैं। तो पहला बना था कगार, एक बन गई अंदर की तरफ गुफा। गुफा में और इसमें अंतर है, गुफा में पहाड़ के अंदर जाओगे आप, यहाँ पर आप इससे निकलकर फिर घूम के मतलब इसके चारों तरफ चक्कर लगा सकते हो, इधर से निकलो उधर से निकलो फिर चले जाओ फिर निकल आओ, ठीक है। ये और ऊपर से टूट गया तो क्या बचेगा, केवल पिलर, उस पिलर को क्या बोलेंगे, स्टैक। ये चार स्थलाकृतियाँ आपकी हो गई, क्लिफ, केव, स्टैक और आर्क, ठीक है। कगार, गुफा, मेहराब और स्टैक, ये चारों किससे बनी हुई है, समुद्र की लहरों के द्वारा। कैसी हैं, इरोजनल है। बस एक और पॉइंट बताना है कि ये दिखती कैसी हैं। बात समझ में आ गया। मेहराब पता ही है कैसा दिखता है, स्टैक क्या होता है, मेहराब टूट गया तो स्टैक बन गया। गुफा कैसी दिखाई देती है वो तो आपको पता ही है, और कगार कैसे बना था, दीवार टाइप का है वो आपको बन जाता है। कोई ऐसा रटने वाला नहीं, अगर डायग्राम थोड़ा सा याद रहता है आपको तो फिर प्रॉब्लम नहीं आएगी।
इसके बाद आते हैं आपके डिपोजिशनल पार्ट। तो डिपॉजिट में क्या मिलता है हमें? बीच। बीच की क्या परिभाषा लिखनी है, दिखाई दे रहा है सारा कुछ, है ना। तो ये बना हुआ है बीच, अकेला ही लगा है नहाने, कोई जरूरत नहीं है किसी की, है ना। रमता जोगी अकेला ही बहुत है, वो अकेले भी मस्त है, किसी की जरूरत नहीं है यहाँ। तो ये किससे बनेगा? डिपोजन से। किसके डिपोजन से? सेडिमेंट्स के। सेडिमेंट्स के डिपॉजिट से, नदियों के द्वारा या किसी तरीके से। देखो अकेला ही गोते लगा रहा है। तो समुद्र की लहरों के द्वारा निम्न ढाल वाले समुद्री तटों पर विभिन्न प्रकार और आकार के अवसादों के निक्षेप द्वारा बनाई गई स्थलाकृति को महासागरीय समुद्र का पुलिन कहा जाता है। तो समुद्र की लहरें आके क्या करती हैं, यहाँ पर मिट्टी जमा करती रहती हैं। अगर नदी का मुहाना है तो वहाँ तो नहाओगे नहीं, स्वाभाविक है कि इसका निर्माण समुद्र की लहरों के निक्षेप से होगा, इसलिए इसको हम नदी वाले में नहीं पढ़ते, समुद्र की लहर लिख लो, उस पर ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, इस पर लिखो, इस पर लिखने के दिमाग लगाओ, कहीं गौर से देख रहे हैं कहाँ जा रहा है ये, है ना, तो उस पर ज़्यादा दिमाग मत लगाओ। क्लियर हो गया? तो ये क्या कहलाएगा? बीच। इसलिए हमने अकेले वाले की फोटो ली है ना, लिखा हुआ है, क्या बोलना है। गिर जाता बेचारा, है ना। चलो अब इसमें दो तीन शब्द और हैं। एक शब्द आता है आपका स्पिट। तो स्पिट क्या है? पानी की और एक अवरोध है जिसे स्पिट कहा जाता है। ऐसे समझ में नहीं आएगा, फोटो देखो, ये है। तो पानी के अंदर क्या होता है, जैसे ये कोई स्थल है तो इस टाइप का पूरे का पूरा एक किसी भी डिजाइन में हो सकता है। जैसे थूक किस क्यों लिया जाता है, जैसे हम लोग थूकते हैं तो एक लंबा सा डिजाइन बना देते हैं, देखा होगा, तो वो इस टाइप से इसको शब्द लिया गया। तो ये समुद्र के तट पर स्थल की ओर निकला हुआ एक स्थलाकृति है जिसको क्या बोला जाता है, स्पिट बोला जाता है। कई बार ये स्पिट क्या होता है, जैसे ये है, ये भी स्पिट है, ये बना हुआ, ये भी क्या स्पिट है, लेकिन ये स्पिट अपने आप अंदर से क्या हो चुका है, मुड़ चुका है। तो ये मोड़ा किसने है, ये है क्या पूरे का पूरा समुद्र की लहरों के द्वारा किया गया निक्षेप है सेडिमेंट्स का। कई बार ये स्पिट क्या होगा, अगर ये स्पिट यहां से मुड़ जाए ऐसे करके, ऐसे करके अगर स्पिट यहां तक जमा हो जाता है, एक हुक टाइप की बन जाती है, जानते हैं ना हुक, तो उस हुक टाइप को क्या बोलते हैं, नाम ही उसका हुक है, बोलना क्या है, ठीक है ना। और कई बार ये हुक क्या होता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है ऐसे करके, तो उसको क्या बोल देते हैं, लूप। तो अगर सिंपल याद रखो कि अगर ये इस तरीके के सीधा निकला हुआ बना है तो इसको क्या बोलेंगे, स्पिट। अगर ये ऐसे निकला और इधर से आके मुड़ गया ऐसे करके, तो उसको क्या बोलेंगे, हुक। और अगर ये और जाके आगे मुड़ा और इस तरीके से इधर चला गया तो उसको क्या बोला जाएगा, लूप। वही परिभाषा में देखो लिखा हुआ है, तूफानी लहरों के कारण स्पिट मुड़ जाता है तो उसे हुक कहते हैं। यदि हुक अत्यधिक मुड़ जाता है तो किनारे मिल जाते हैं तो इसे लूप या रिंग बोलते हैं, तो रिंग टाइप के बन जाते हैं।
तो बड़े सिंपल शब्द हैं, कोई ऐसे रटने वाले नहीं है। तो पहले बनेगा स्पिट, स्पिट मुड़ गया तो हुक, हुक मुड़ गया तो लूप। क्या आ जाए? हाँ हाँ, तो ये मुड़ गया तो बीच में पानी भर गया, वो लैगून बन जाएगा, वही तो लैगून होता है, ठीक है। लैगून की परिभाषा हम अलग तरीके से पढ़ लेते हैं, इन तीनों को अलग पढ़ लेते हैं। क्लियर हो गया? तो स्पिट, स्पिट से बनेगा हुक, और हुक और मुड़ गया तो क्या बन जाएगा? लूप या रिंग टाइप का बन जाएगा। तो ये कैसे हैं सारे के सारे? समुद्र की लहरों के द्वारा निक्षेपित स्थलाकृति, स्पिट, हुक और लूप और बीच, ये चारों चीजें आपकी एक साथ रहेंगी, ठीक है। ऑनलाइन सेम टाइम रहेगी, जो ऑफलाइन टाइम है वही ऑनलाइन में रहेगी, ठीक है। सेम टाइम पर चलेगा, अलग नहीं रहेगा। मैं दो दो बार थोड़ी पढ़ाऊंगा, एक ही बार पढ़ाऊंगा, वही क्लास लाइव रहेगी, वही ऑनलाइन रहेगी, ठीक है। सेम टाइम पर रहेगी ऑनलाइन और offline. Sir ji please tell us, क्या पूछना है? आदित्य सिंह, क्लास एनसीईआरटी में ही स्टडी कर लो, हम यहाँ क्यों आए हैं? क्या क्या लगे रहते हैं, आपस में लड़ बैठते हैं। स्पिट, हुक और लूप। अब एक शब्द और आता है बार, ये भी उसी टाइप का, लेकिन स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर अलग होता है तो नाम अलग कर दिया जाता है, बार। तो बार क्या होते हैं? बियर बार, है ना। तो बार का मतलब होता है कि जब तट के किनारे समुद्र की लहरों के द्वारा अवसादों का निक्षेप कर दिया जाता है। तो इसमें स्पिट लूप टाइप का स्ट्रक्चर नहीं होता, समानांतर सीधा होगा। मतलब ये होगा कि ये जो तट है हमारा यहाँ पर, एक तो ये तट के सामने होगा, लंबा होगा, और तट के बीच में क्या रहेगा? गैप रहेगा। तट के साथ जुड़ के नहीं बनेगा, तट के बीच में क्या आ जाएगा? गैप। तो तट के समानांतर रहेगा, उसके पैरेलल रहेगा, लेकिन तट के साथ जुड़ा हुआ नहीं रहेगा। तो तट के पास में पैरेलल अवसादों के निक्षेप को क्या बोलते हैं? बार्स बोलते हैं, ठीक है। देखो डेफिनेशन, तो ये भी एक रिज टाइप का है, रिज या एम्बार्कमेंट बोल सकते हैं या किनारा बोल सकते हैं सैंड का। तो समुद्र की लहरों के माध्यम से अवसादन द्वारा तट रेखा के समानांतर बनने वाले रेत की लकीरों या तटबंध क्या कहलाते हैं? बार कहलाते हैं, ठीक है। तो सिंपल हो गया। तो ये दो चीजें याद रखना कि ये तट के साथ जुड़ा नहीं है, तट के समानांतर बना हुआ है। क्या है? समुद्र की लहरों के द्वारा सेडिमेंट्स का डिपोजिशन है।
सी आर्क और सी क्या पूछ रहे स्टैक कहाँ पर मिले? समुद्र में कहीं पर, मैं ऐसे गया नहीं हूँ घूमने, कहीं पर मुझे मिल जाए। समुद्र में कहीं पर जाओगे तो शायद वहाँ, इसके मतलब कोई स्पेशल एग्जाम्पल्स नहीं है कि फलाने देश में ये आर्क मिलता है, ऐसा कोई स्पेशल एग्जाम्पल इसका नहीं होता, ये समुद्र के कहीं पर भी मिल सकते हैं। ठीक है, हम कभी भारत से बाहर गए नहीं हैं, ठीक है ना, भारत के आसपास के समुद्र, समुद्र को ही नहीं देखा अभी तक, है ना, तो जब समुद्र को नहीं देखा तो मैं कैसे बता दूँ, है ना। तो समुद्र को कभी देखेंगे, बड़े बड़े ऐसे पहाड़ों के पास में जाएंगे, है ना, तो तब जाके मिले, बीच पर नहीं मिलेगा, उसके लिए समुद्रों में जाना पड़ेगा, है ना। टाइमिंग बता देंगे शाम तक, ठीक है, मोस्टली नौ बजे क्लास होगी, बाकी की टाइमिंग आपको मालूम पड़ जाएगी। अब इसी में होता है एक ऑफ शोर और लॉन्ग शोर बार, इसको हिंदी में बोला जाता है अपतट रोधिका। बार को हिंदी में क्या बोलते हैं? राधिका नहीं, रोधिका, अपतट रोधिका, ठीक है, अपतट रोधिका। राधिका नाम सुना है? किस पिक्चर में था? दिल जले, देखिए उसमें वो लड़की का नाम रहता है राधिका। नहीं देखे दिल जले? ऐसी पिक्चर देखा करो, अच्छी पिक्चर है, मैं तीन चार बार देख चुका हूँ कम से कम। अजय देवगन की शाका, बहुत अच्छी पिक्चर है। चलो आ जाओ, वापिस आ जाओ शाका से। तो ऑफ शोर बार क्या बोलते हैं इसको? अपतट रोधिका। तो ये जो डायग्राम दिखा है ये एक प्रकार के अपतट रोधिका का डायग्राम है। तो समझ लें जरा, तो अपतट रोधिका का मतलब क्या होता है कि अवसादों का ऐसा जमाव जो तट के समानांतर होगा और तट के साथ जुड़ा हुआ नहीं होगा। बात समझ में आएगा? तट के अभी दिखा दूंगा डायग्राम सारे, तो तट के पैरेलल बनेगा लेकिन तट के साथ जुड़ा हुआ नहीं होगा। ऐसे ही एक आता है कनेक्टिंग बार, इसको बोला जाता है संयोजी रोधिका। कनेक्टिंग टिश्यू वगैरह साइंस में पढ़े होंगे, संयोजक ऊतक, संयोजी ऊतक, उसी टाइप से ये भी कनेक्टिंग बार्स हैं, संयोजी रोधिका। और एक होती है लूप्ड बार, और लूप का मतलब तो लूप ही होता है, ठीक है, हिंदी में शायद बोलते हैं क्या इसको कुछ, लूप बार ही बोला जाता है शायद मुझे, लूप रोधिका ही मिलती है क्या, हाँ कुंडलकार बोल सकते हैं, ऐसा आप कुछ भी बना लो उसका तो नाम से समझ गए। तो देखो, तो यहां पर क्या हो रहा है कि ये जो अवसाद का निक्षेप हुआ है, ये बगल में स्पिट वगैरह कुछ भी हो सकते हैं, ये जो अवसाद का निक्षेप हुआ है, इस निक्षेप को क्या बोलेंगे? ऑफशोर बार। वर्ल्ड में सबसे लंबा जो ऑफशोर बार मिलता है वो यूएसए के ईस्टर्न कोस्ट पर मिलता है, इसका नाम अभी मुझे याद नहीं है, कैप हैट्रस, कैप हैट्रस वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट ऑफशोर बार है, ठीक है, तो मिल जाएगा, यूएसए में पढ़ाया जाता है। अब यहाँ पर देखोगे इस चीज को, तो यहाँ पर ये जो हैंड निकला हुआ था लैंड का, और इस साइड से भी एक भुजा निकली हुई थी। पहले ये लेगून क्या था, जुड़ा नहीं था इनसे। अब ये क्या हो गया, ये पूरे का पूरा इनसे जुड़ जाता है, तो इसको बोलते हैं कनेक्टिंग रोधिका। और उसके बीच में पानी भर गया तो क्या बन जाएगा, लैगून बन जाएगा। और अगर द्वीप के चारों ओर बनता है, ये मान लो आइलैंड है, तो आइलैंड के चारों ओर अवसादों का निक्षेप होता है, तो उसको क्या बोल देते हैं, लूप बार। तो ऑफशोर बार, कनेक्टिंग बार और लूप बार, ये तीन प्रकार के बार आपके। चलो ये हो गया आपकी कहानी यहाँ पर कंप्लीट। तो ऑफशोर बार क्या है, लूप बार क्या है और कनेक्टिंग बार क्या है। पहले तो याद होना चाहिए बार क्या है, बस याद रखना ये कॉस्ट के पैरेलल होगा और ये कॉस्ट के पैरेलल होगा, लेकिन दोनों तरफ से जुड़ा होगा, और ये किसी आइलैंड के साथ आपको मिल जाएगा। इन्हीं को तीन प्रकार से आप डिवाइड कर सकते हैं, ऑफशोर बार, लूप बार। एक दो टर्म और हैं, जैसे टम्बोलो का टर्म यूज होता है, उसको भी देख लो, ज़्यादा बड़ा नहीं है तो एक मिनट में हो जाएगा। लेगून्स तो जानते ही, इसकी परिभाषा तो ज़्यादा पढ़ने के लिए। टम्बोलो क्या होता है, टम्बोलो को देख लो, ये होता है टम्बोलो। ये क्या है, टम्बोलो नहीं है, ये द्वीप है। ये क्या है, एक द्वीप है। अभी द्वीप नहीं लग रहा, पहले ये द्वीप होगा। ये इधर से आपका कोई स्थल है, तो इस द्वीप और स्थल के बीच में यहाँ पर जो अवसादों का निक्षेप हुआ है ये पूरा, इसको बोलते हैं टम्बोलो। तो टम्बोलो एक ऐसा पार्ट रहता है जो समुद्र के अंदर किसी द्वीप को स्थल के साथ जोड़ देता है। धीरे धीरे मिट्टी जमा होते होते पूरा रास्ता बन जाता है। वैसे पानी से तैर के जाना पड़ता था, अब पानी के ऊपर से इस रास्ते से आप वहां तक पहुंच सकते हो। इसको बोला जाता है टम्बोलो। तो टम्बोलो एक निक्षेपण स्थलाकृत रूप है जिसमें एक द्वीप मुख्य भूमि से भूमि के एक संकीर्ण पट्टी जैसे स्पिट या बार, तो ये क्या हो सकता है, कोई रोधिका हो सकती है, कोई स्पिट हो सकता है, उसके माध्यम से जुड़ जाता है, उसको बोला जाता है टम्बोलो। ठीक, हाँ, रामेश्वरम वगैरह में जैसे जुड़ जाता है तो वो एक टाइप का टम्बोलो का एग्जाम्पल है, लेकिन वो टम्बोलो नहीं है क्योंकि वो क्या है, पहले से बनी हुई एक पत्थर की चट्टान है, लेकिन ये अलग तरीके से बनता है, वो उस टाइप का कह सकते हैं लेकिन है नहीं। चलो ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया। कौन सा, तो वो अवसादों से नीचे पे वहां पर, लेकिन उसके नीचे जो संरचना ज़्यादा है वो पहाड़ी संरचना है, ठीक है। में अगर जुड़ जाता है तो स्पिट तब तक उसको बोलेंगे जब तक वो किसी द्वीप से नहीं जुड़ता। अगर वो द्वीप से जुड़ गया वही स्पिट क्या बन जाएगा, टम्बोलो बन जाएगा, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक कंप्लीट हो गया।
कल एक बार इनका जो रह गया वो रिवीजन करा दूंगा। विंड वाले में प्रॉब्लम थी वो रिवीजन कर लेंगे, इसका भी एक बार दोबारा से देख लेंगे। तो कल शुरू से फिर से दोबारा इस तरह गतियाँ पढ़ेंगे एक बार, और कल आपका जो, कल नहीं सॉरी परसों करेंगे इसको आप, तो परसों की क्लास में आपको जो बचा हुआ है ग्लेशियर वाला वो कंप्लीट करा दें, ठीक है। कल तो वो होगी हाइड्रोस्फीयर वाली, जो टेस्ट में पर्वत, केवल केवल पर्वत, इंडिया के, केवल ओनली इंडिया के पर्वत। पठार आ सकते हैं लेकिन पर्वत तो सौ परसेंट पढ़ लेना, ठीक है। पठार आ जाए तो ठीक है, नहीं आए तो ठीक है, लेकिन पर्वत तो खास तौर पर पढ़ लेना।